Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के ऑफिसर्स को मेरा नमस्कार। तो चलिए नाम के आगे आईएएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर वन के टॉपिक से। बात करेंगे गाइस Badrinath Dham के बारे में। बद्रीनाथ के बारे में आपने ऑलरेडी सुना ही हुआ है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। बताया जा रहा है कि तेल क्षेत्र के पांच सार्वजनिक उपक्रमों, पीएसयू जिसको हम लोग बोलते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जिसको हम लोग बोलते हैं, तो पांच पीएसयू हैं ऑयल क्षेत्र की। उन्होंने उत्तराखंड के Badrinath Dham को स्मार्ट आध्यात्मिक शहर, स्पिरिचुअल स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए 100 करोड़ रुपए का वादा किया है। पांच ऑयल कंपनी जो है, पीएसयू जो है, उन्होंने कहा है कि वो 100 करोड़ रुपीस देंगी Badrinath Dham जो उत्तराखंड में है। क्वेश्चन आएगा Badrinath Dham कहां पर है, उत्तराखंड में, ध्यान में रखिएगा। तो इसको as a spiritual smart city बनाने में 100 करोड़ रुपए का योगदान किया जाएगा पांच ऑयल कंपनीज के द्वारा। तो ये पॉइंट है current affairs का, ध्यान में रखना।
अब यहां पर किस प्रकार की डेवलपमेंटल एक्टिविटीज होने वाली हैं, तो बताया जा रहा है कि जो रिवर एम्बैंकमेंट जिसको हम लोग कहते हैं तो उस पर काम किया जाएगा, जो तटबंध जो हम लोग को नदी के देखने को मिलता है उस पर काम किया जाएगा। यहां पर सभी टेरेन के वेहिकुलर पाथ जो है वो हम लोग को देखने को मिलेंगे, यानी कि गाड़ी वगैरह वहां से हर प्रकार की निकल सके, हर एरिया पर गाड़ी वगैरह का मूवमेंट हो सके, तो उस पर ये काम करेंगे। ब्रिजेस वगैरह बनाएंगे, जो ऑलरेडी ब्रिजेस जो हैं उसको और अच्छा करेंगे, ब्यूटीफाई करेंगे, राइट। गुरुकुल फैसिलिटीज को स्टैब्लिश करेंगे अकोमोडेशन के साथ, जहां पर लोग आराम से रह सकें, सब फैसिलिटी उनको मिल सके। और खर्चा जो होगा वो कंपनीज के द्वारा उठाया जाएगा उनके सीएसआर फंड से, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड से। तो आइए मैं आपको ये भी समझाता हूं कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती क्या है, सीएसआर होता क्या है। ये वाली चीज भी समझ लोगे लगे हाथ तो पूरी चीज क्लैरिटी अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि ये चीज भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है। अब मेरी एक कंपनी है, ठीक है, या इंडस्ट्री है, ठीक है, मेरी एक फैक्ट्री है। अब मेरी फैक्ट्री पे जो काम होता है उससे निकलता है धुआं, ठीक है, ऑब्वियसली तो फैक्ट्री में जो भी काम हो रहा है, इंडस्ट्री में जो भी काम हो रहा है उससे निकलता है धुआं, तो उसमें क्या हो रहा है, एनवायरनमेंट पॉल्यूट हो रहा है, आसपास के पेड़ जो है वो पॉल्यूशन मिल रहा है आसपास आसपास के पेड़ों को, राइट। यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, राइट, लोगों के जो मकान है, यहाँ पर प्लेग्राउंड है, तो ये सब कुछ दूषित हो रहा है, राइट, इस पर्टिकुलर फैक्ट्री के होने के कारण। अब मेरी फैक्ट्री है, मैं पूरे टैक्सेस सरकार को दे रहा हूँ, हर चीज लीगली कर रहा हूँ, राइट, बट मेरा एक कर्तव्य भी होना चाहिए कि मैं जो नुकसान इस पूरे एनवायरनमेंट को, सोसाइटी को पहुंचा रहा हूं, उसको मैं रीपे कर सकूं। क्योंकि देखो सरकार का कहना यह है कि जो भी कंपनी जो होती है, राइट, वो अगर इस प्रकार की कुछ मतलब यानी कि बड़े टर्नओवर वाली कंपनी, यानी कि जिनका 500 करोड़ का, 1000 करोड़ का टर्नओवर जिन कंपनीज का होता है, तो ये कंपनी क्या करती है, वो अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू सोसाइटी में जो भी, यानी कि उनकी वजह से जो भी सोसाइटी को प्रॉब्लम आई है, तो उस प्रॉब्लम को जो है वो कंपनसेट कर सकती है वो वेरियस, यानी कि फंडिंग करके वेरियस चीजों के लिए, राइट। या फिर कई बार आपने देखा होगा कि कुछ ऐसी जगहों पर कुछ पार्क्स वगैरह होते हैं जिसपे किसी कंपनी का नाम लिखा रहता है, या आप देखेंगे पार्क के पास जो बेंचेस वगैरह लगी होती हैं उसमें कुछ कंपनीज का, एंटरप्राइजेस का नाम लिखा होता है। क्यों? क्योंकि वो अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू जो है, यानी कि इस फंड का उपयोग करके सोसाइटी को रिटर्न कर रही है। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम से क्या समझ में आया, कंपनी की सोसाइटी को को लेकर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि उन्होंने सोसाइटी मतलब जो भी काम किया उससे सोसाइटी को कहीं ना कहीं कुछ भी नुकसान हुआ है तो उसकी वो भरपाई कर रहे हैं इस प्रकार से, राइट, ऑल्टरनेटिव के तौर पर कंपनसेट कर रहे हैं। तो ये वाली चीजें ये इस तरीके से आपको समझना है <clears throat> कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को, ठीक है। अब ज्योग्राफी की बात करें इसके बद्रीनाथ की, तो इस पर हम लोग बात करते हैं। तो ये बद्रीनाथ कहां पर है? गढ़वाल हिमालय में हम लोग को देखने को मिलता है, गढ़वाल हिमालय में, राइट। क्वेश्चन आ सकता है गढ़वाल हिमालय कहां पर है, तो उत्तराखंड ध्यान में रखिएगा।
और ये किस नदी की बैंक पर हम लोग को देखने को मिलता है, किस नदी के तट पर है? तो अलकनंदा नदी के तट पर हमें नजर आता है। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर अभी के अभी लिखकर बताएंगे अलकनंदा नदी जो है वो किस नदी की ट्रिब्यूटरी है और उसकी ट्रिब्यूटरीज कौन सी कौन सी है, वो आप मुझे नीचे लिखकर बताएंगे कमेंट बॉक्स पर। अब देखिए ये जो शहर है बद्रीनाथ हम लोग को देखने को मिलता है किस पर्टिकुलर माउंटेन रेंज के बीच में है, तो नर और नारायण, तो नर और नारायण पर्वत जो है उसके बीच में स्थित ये हम लोग को बद्रीनाथ देखने को मिलता है। इसके ईस्ट में 9 किलोमीटर की तरफ आप जाएंगे तो नीलकंठ की चोटी है, नीलकंठ चोटी हम लोग को यहां पर नजर आती है, नीलकंठ की चोटी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है नीलकंठ की चोटी कहां पर है, तो ये उत्तराखंड में हम लोग को देखने को मिलती है, जिसकी ऊंचाई जो है छह हजार पांच सौ छियानवे, six thousand five hundred ninety six metres की बताई गई है। बद्रीनाथ जो है ये, अ, 62 किलोमीटर्स नंदा देवी पीक के नॉर्थ वेस्ट पे हम लोग को देखने को मिलता है और ऋषिकेश से नॉर्थ में 301 किलोमीटर पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो 301 किलोमीटर उत्तर में स्थित, अ, है ये ऋषिकेश से। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। तो ये भी चीज आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए, इस प्रकार की फैक्चुअल इंफॉर्मेशन थोड़ी सी पता होनी चाहिए, आ जाती है प्रीलिम्स वगैरह में। Mount Sinabung, very very important topic, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ जरा Mount Sinabung किस पर्टिकुलर जगह पर लोकेटेड है, बताओ जल्दी, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है current affairs में बहुत बार आ चुका है, रिपीटेड टॉपिक है, इससे रिलेटेड मैं बता रहा हूं आपको 90% से ज्यादा चांसेस है आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं Mount Sinabung से रिलेटेड। तो इंडोनेशिया में लोकेटेड है Mount Sinabung, याद रखिएगा। वॉल्केनो है ये, ज्वालामुखी पर्वत ये हम लोग को देखने को मिलता है जो कि 2010 से एक्टिव है और नियरली 400 सालों तक ये इनएक्टिव था। 400 सालों तक जो है वो इसमें किसी प्रकार का विस्फोट नहीं हुआ था, मतलब कि ज्वालामुखी फटा नहीं था। उसके बाद 2010 में फटा और लगातार अभी ये फट रहा है, क्योंकि अभी रिसेंटली दोबारा से जो है ये इसमें विस्फोट हुआ, फटा ये Mount Sinabung, that's why ये टॉपिक हम लोग को न्यूज में देखने को मिला था। तो Mount Sinabung के बारे में याद रखना, इंडोनेशिया में हम लोग को देखने को मिलता है और इंडोनेशिया में काफी सारे एक्टिव वॉल्केनोज हैं, राइट, क्योंकि इसकी जो लोकेशन है रिंग ऑफ फायर में या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट पर हम लोग को देखने को मिलती है। रिंग ऑफ फायर के बारे में भी मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं कि हमारा जो एक एरिया हम लोग को देखने को मिलता है पैसिफिक, अ, के क्षेत्र पर एक एरिया है जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्केनिक एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिलती है, क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा फॉल्ट्स हैं, राइट, सबसे ज्यादा हम लोग को सेस्मिक एक्टिविटीज देखने को मिलती है, क्योंकि वहां पर वो जो पूरा एरिया है हाई सेस्मिक जोन का हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो वो सरकम पैसिफिक बेल्ट जिसे हम लोग कहते हैं, जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्केनोज हम लोग को देखने को मिलता है। अच्छा, ये तो धरती पर है एक रिंग ऑफ फायर। एक रिंग ऑफ फायर जो होती है वो आसमान पर भी होती है, यानी कि हमें देखने को मिलती है। वो कब देखने को मिलती है जरा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताओ। एक टर्म तो रिंग ऑफ फायर का वो है वॉल्केनो के लिए यूज किया जाता है, एक आसमान में यूज किया जाता है एक टर्म रिंग ऑफ फायर का, राइट, आसमान को देखकर, तो वो किसी पर्टिकुलर पीरियड पर ही यूज किया जाता है। तो बताओ जरा कब किया जाता है, किसको पता है, देखते हैं इसका आंसर।
और होपफुली आप लोगों ने लिख दिया होगा सूर्य ग्रहण। जब सूर्य के ऊपर ग्रहण लगता है तब हम देखते हैं कि सूर्य के आगे आ जाता है चंद्रमा और हम लोग को एक प्रकार की रिंग जो है वो देखने को मिलती है, रिंग, राइट, एक रिंग जो है वो बन जाती है, ठीक है, जैसे होती है ना अंगूठी, तो उस टाइप का शेप जो है वो हम लोग को नजर आता है, तो उसको भी हम लोग रिंग ऑफ फायर कहते हैं, ठीक है। और पैसिफिक ओशियन के पास ये एरिया है जहां पर बहुत सारे वॉल्केनोज है और यहाँ पर फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक होती रहती है, क्योंकि मैंने आपको बताया यहाँ पर सेस्मिक जोन है ये, राइट, यहाँ पर सबसे ज्यादा सेस्मिक एक्टिविटी हम लोग को नजर आती है। अब बात करेंगे Gopal Krishna Gokhale जी के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो इनका जन्म कब हुआ था? अगर आप स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो तो इस प्रकार का फैक्ट याद रखो कि 9 मई 1866 में इनका जन्म हुआ था Gopal Krishna Gokhale जी का। और अभी जो 9 मई बीता है उस समय हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने श्रद्धांजलि दी है Gopal Krishna Gokhale जी को। That's why ये टॉपिक हम लोग को न्यूज में देखने को मिला था। अब UPSC की तैयारी कर रहे हो और इवन स्टेट सिविल सर्विसेज की, तो ये प्रीलिम्स और मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अब टॉपिक है जिसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में क्या योगदान था Gopal Krishna Gokhale जी का। तो आपको ध्यान में रखना है कि इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के ये सचिव के रूप में कार्य किया था इन्होंने, राइट, उसके सेक्रेटरी के रूप में कार्य किया था। और उन्होंने आयरिश राष्ट्रवादी, आयरिश नेशनलिस्ट अल्फ्रेड वेब, इनको वर्ष अठारह सौ चौरानवे, 1894 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए तैयार करने हेतु आयरलैंड का दौरा किया था। तो इन्होंने आयरलैंड विजिट किया था क्योंकि ये चाह रहे थे कि आयरलैंड के एक नेशनलिस्ट है अल्फ्रेड वेब, तो ये जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट के तौर पर सर्व करें, तो इस चीज के लिए इन्होंने दौरा किया था आयरलैंड का 1894 में। अब गोखले जी ने ज्ञान प्रकाश नाम का एक दैनिक समाचार पत्र भी पब्लिश किया था। तो याद रखना ये चीज आ सकती है क्योंकि न्यूज़पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं कि ये फलाना न्यूज़पेपर जो है वो किस कि, किसके द्वारा पब्लिश किया गया है। तो Gopal Krishna Gokhale जी ने डेली न्यूज़पेपर पब्लिश किया था जिसका नाम था ज्ञान प्रकाश। आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, जिसके माध्यम से उन्होंने राजनीति और समाज, पॉलिटिक्स और सोसाइटी पर अपने सुधारवादी विचार, अपने रिफॉर्मिस्ट व्यू को प्रचारित किया था, इनको फैलाया था, स्प्रेड किया था। बाद में इनके लिए 1903 में भारत के गवर्नर जनरल की परिषद का सदस्य चुना गया था, तो इनको इलेक्ट किया गया था गवर्नर जनरल की काउंसिल के पद के लिए 1903 में। और 1904 के नए साल की सम्मान सूची, तो 1904 की न्यू ईयर की ऑनर्स लिस्ट जो थी उसमें भारतीय साम्राज्य के साथी यानी कि कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर, इसके रूप में इनको अपॉइंट किया गया था, चुना किया गया, चुना गया था। तो ये वाला भी एक फैक्ट है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। तो 1905 में दो चीज हुई थी। पहली चीज तो इनको आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट के तौर पर इलेक्ट किया गया था, दूसरी चीज इन्होंने गठन किया था सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का, जिसके थ्रू लोगों को ये ट्रेन करते थे कि लोग जो भी काम कर रहे हैं लोगों के लिए, यानी कि दूसरे भी, यानी कि कॉमन गुड और लोगों के लिए जो भी लोग काम करते हैं तो वो निस्वार्थ के साथ जो है वो काम करें, राइट, यानी कि पूरे मन से काम करें, सेल्फलेस तरीके से कार्य करें। और इसके अलावा 1909 में मिंटो मॉर्ले सुधार, जो मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म जो 1909 का डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म जो है वो कब कब का हमें कौन से ईयर का देखने को मिला है, तो 1909 आप ध्यान में रखिएगा। कभी-कभी इस प्रकार के क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर अरेंज करिए, ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा पहले हुआ था कौन सा बाद में हुआ था, तो इस प्रकार की चीजें आपको फैक्ट्स जो है वो आपको ध्यान में रखना है, राइट। तो मिंटो मॉर्ले या मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो हम लोग को देखने को मिलता है 1909 का, राइट, तो इसको तैयार करने में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, राइट, और जो बाद में कानून के रूप में लागू किए गए थे। और आपको बता दें गाइस कि बहुत बड़ी बात, महात्मा गांधी जी और मोहम्मद जिन्ना दोनों के मेंटर थे गोखले, राइट, दोनों के मेंटर थे महात्मा गांधी जी। इवन उन्होंने किताब भी लिखी थी गोखले नाम की, माय पॉलिटिकल गुरु की, उनके राजनीतिक गुरु, गुरु जो है वो है गोखले, राइट। तो ये देखो कितनी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राइट, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। गोखले नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई? महात्मा गांधी जी के द्वारा, क्योंकि महात्मा गांधी जी जो हैं वो इन्हें पॉलिटिकल गुरु मानते थे, मतलब कि मेंटर मानते थे। और इनका, इनकी एक कोर बिलीफ थी, कोर बिलीफ इनकी, राइट, कि सभी भारतीय जो हैं उनके लिए पॉलिटिकल लिबर्टी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, राजनीतिक स्वतंत्रता, सोशल रिफॉर्म और इकोनॉमिक प्रोग्रेस, यानी कि सभी भारतीयों को सोशल रिफॉर्म होना चाहिए सभी भारतीयों के लिए, यानी कि सोसाइटी में रिफॉर्म होना चाहिए, जैसे कि किसी को भी किसी भी प्रकार से जो है वो डिस्क्रिमिनेशन फेस ना करना पड़े, सभी को राजनीतिक स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, पॉलिटिकल लिबर्टी मिलनी चाहिए, और हमारी कंट्री जो है वो सभी के लिए, मतलब इस प्रकार से होना चाहिए कि सभी प्रोग्रेस करें इकोनॉमिकली भी, राइट। तो ये आज भी जो है वो रेलिवेंट हमारे समय पर भी हम लोग को इनकी बिलीव देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई और इसी के साथ इनका ये टॉपिक जो है वो फिनिश होता है। ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में, Gopal Krishna Gokhale जी के बारे में। अच्छा सॉरी, मुझे किसी स्टूडेंट ने आ, कल कमेंट किया था कि सर स्लाइड थोड़ा सा स्लो जो है वो मूव किया करो, उससे आंखों में थोड़ी सी परेशानी आती है जब भी आप स्लाइड फास्ट मूव करते हो, तो इस चीज़ पर मैं थोड़ा ध्यान रखूंगा, राइट। चलो आगे की बात करते हैं, Maharana Pratap जी की थोड़ी सी चर्चा करते हैं, बात करते हैं Maharana Pratap जी के बारे में। अब देखिए नाइन्थ मे, नाइन्थ मे को मेवाड़ के तेरहवें राजपूत शासक Maharana Pratap की जयंती मनाई जाती है। तो नाइन्थ मे को बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है Maharana Pratap जी की, जो कि तेरहवें राज राजपूत किंग हम लोग को देखने को मिलता है। राजपूत, ये रा, राजपुर लिखा है, इसको राजपूत कर लेना, तेरहवें राजपूत राजा हम लोग को देखने को मिलते हैं मेवाड़ के, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और Maharana Pratap जी का जन्म वर्ष 1540 में हुआ था, ये याद रखना, ये फैक्चुअल डेटा है जो कि ध्यान में रखना है आपको। और 56 वर्ष की उम्र में वर्ष 1597 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये वाला फैक्ट भी आपको पता होना चाहिए, 1540 टू 1597 के पीरियड में Maharana Pratap जी हम लोग को देखने को मिले थे। और सबसे बड़े पुत्र थे ये उदय सिंह द्वितीय के, उदय सिंह टू के, राइट, जिन्होंने उदयपुर सिटी की स्थापना करी थी, जो फाउंडर थे उदयपुर सिटी के। तो याद रखना उदयपुर सिटी के फाउंडर उदय सिंह सेकंड, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट UPSC और स्टेट सिविल सर्विसेज दोनों के लिए ही, बैटल ऑफ हल्दी घाटी, इससे रिलेटेड मेंस में भी क्वेश्चन आ चुका है हल्दी घाटी के युद्ध से रिलेटेड। तो Maharana Pratap जी को हल्दी घाटी के युद्ध में उनकी वीरता, उनकी ब्रेवरी के लिए जाना जाता है। यह युद्ध 1576 में Maharana Pratap और अकबर की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। तो याद रखना बैटल ऑफ हल्दी घाटी किसके बीच में लड़ा गया था? Maharana Pratap और अकबर के बीच में लड़ा गया था, उनकी आर्मी के बीच में लड़ा गया था, राइट। और इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व आमेर के शासक राजा मान सिंह ने किया था। तो मुगल की तरफ से मान सिंह जी जो है वो आए थे, उन्होंने लड़ाई लड़ी थी मान सिंह जी ने। इस लड़ाई में महाराणा की सेनाएं छह घंटे में पराजित हो गई, किंतु मुगल उन्हें पकड़ने में नाकाम रहे। Maharana Pratap ने अपनी सेना फिर से दोबारा से एकत्रित की और छह वर्षों के बाद 1582 में मुगलों से युद्ध किया और विजय हासिल करी। तो स्टार्टिंग में जो पहली जो लड़ाई हुई थी 1576 में, उस लड़ाई में हार गए थे Maharana Pratap जी। उसके बाद हारने के बाद ये इतने इतना कठोर इन्होंने परिश्रम किया, छह सालों तक पूरी रणनीति बनाई। छह सालों के बाद 1582 में दोबारा से युद्ध लड़ा और निपटा डाला। आप तैयारी कर रहे हो एग्जाम की, हो सकता है कि पिछले कुछ अटेम्प्ट्स में जिन्होंने भी, यानी कि जो बिगिनर नहीं होंगे, उन्होंने हो सकता है पिछले कुछ अटेम्प्ट्स में एग्जाम दिया, प्री तक क्वालिफाई नहीं किया। टेंशन मत लो, अपने आप को तपाओ, इतनी आग में तपाओ, इतनी मेहनत करो कि अगला अटेम्प्ट आपका आखिरी अटेम्प्ट हो। और मेरा कहना यही है कि तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि वो तैयारी आपकी आखिरी हो, राइट। 2021 में आप अपीयर हो रहे हो तो वो आपका आखिरी अटेम्प्ट हो, 2022 में अपीयर हो रहे हो तो वो आपका आखिरी अटेम्प्ट हो। बट आखिरी अटेम्प्ट कब होगा? जब आप मेहनत करोगे, अपने आप को तपाओगे, इस एग्जाम के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करोगे, राइट। और मुझे पता है कि आप लोग करते हैं। इस बुरी तरह से हार के बाद अकबर ने मेवाड़ के खिलाफ अपने सैन्य अभियानों को रोक दिया। हारने के बाद इसने सोचा अकबर ने कि नहीं, राजा से लड़ना, Maharana Pratap जी से लड़ना जो है वो मुश्किल है, तो इसलिए रहने दो। तो अकबर तक को जो है वो इन्होंने जो है वो रोक दिया था कि अकबर ये सोचने लगा था कि यार ये लड़ाई करेंगे तो फिर और नुकसान होगा, तो इससे बेटर है कि अब लड़ाई रोक दी जाए। इनकी विरासत की बात करें, लेगेसी की इनकी बात करें, तो राणा प्रताप ने शक्तिशाली मुगल साम्राज्य को लगभग अकेले ही चुनौती दी थी, अकेले, सिंगल हैंडेड, राइट, चैलेंज किया था। और बात बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे आज की रेट में हो सकता है कि आपके टेंथ में ट्वेल्थ में मार्क्स बुरे हों, फिर भी आप चैलेंज करो यूपीएससी एग्जाम को कि कोई बात नहीं, मेरा पास जो भी है, बट आज की जो मेरी मेहनत है वो मेरा पास डिसाइड करेगी। तो आज जो आप करोगे तो वो आपका पास जो है वो डिसाइड करेगा।
उस समय था मुगल एम्पायर बहुत बड़ा था, राइट, बहुत पावरफुल था। इन्होंने अकेले सोच लिया कि मैं उसको निपटाऊंगा, मतलब निपटाऊंगा। फोकस्ड, एक चीज पे फोकस की इसको हराना है। आपका फोकस एक चीज पे होना चाहिए, यूपीएससी एग्जाम को निकालना है, नाम के आगे आईएएस लगाना है, बाय हुक या क्रुक चाहे कुछ हो जाए, राइट। आगे की बात करते हैं। इनमें किसी अन्य राजपूत शासक ने सहायता नहीं करी थी, यानी कि जब ये लड़ाई लड़ना चाह रहे थे तो सभी राजपूत के शासक तो जो थे, यानी कि आसपास के एरिया के, सबने मना कर दी, अरे नहीं मुगल के साथ नहीं लड़ पाएंगे। और राजपूत वीरता की शानदार गाथा और अपने सिद्धांतों के लिए आत्म बलिदान की भावना का उत्कृष्ट उदाहरण हम लोग को देखने को मिलता है। वीरता के लिए ये जाने जाते हैं, राइट। और जिस प्रकार से एक लड़ाई हारने के बाद दोबारा से इन्होंने कमबैक किया, राइट, दोबारा से जो है वो इन्होंने पूरे फोर्स के साथ पूरी यानी कि स्ट्रेटेजीज बनाई और वापस उतर गए अपने हथियार लेकर, और उन्होंने वो जीते। क्यों? क्योंकि इतने सालों तक वो सिर्फ पूरी स्ट्रेटेजीज बना रहे थे। आज की रेट में अगर आप हारे हो, प्रीलिम्स नहीं निकला, या मेन से ड्रॉप हुए या इंटरव्यू से ड्रॉप हुए, डोंट वरी, समय आ गया है कि दोबारा से पुश करना है। बट दोबारा से जब पुश करो तो जो गलतियां हुई हैं उसको आइडेंटिफाई करके रिजॉल्व करो कि आपकी गलती क्या है, राइट। तो उसको सोचो आराम से, आइडेंटिफाई करो, फिर आगे बढ़ो। बट अभी तो आपको सोचने की जरूरत नहीं। 2021 का आपका अटेम्प्ट है, जो भी अटेम्प्ट कर रहे हैं 2021 में, और 2022 में जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, अपने आप को आज ही फोकस कर लो। और फोकस देखो धीरे धीरे करके अचीव कर लोगे, डोंट वरी, बट हो जाएगा। बट हमेशा अपने मन से, अपने आप से यही कहते रहना कि मुझे, यानी कि जो भी आपने गोल सेट किया है कि मुझे उसमें क्लियर करना है, इस गोल को मुझे आखिरी अटेम्प्ट बनाना है, इस गोल को आखिरी अटेम्प्ट बनाना है, राइट। चलो आगे की बात करते हैं। तो राणा प्रताप जी की छापेमार युद्ध पद्धति, इनकी एक स्पोरेडिक वॉरफेयर का मेथड हम लोग को देखने को मिलता है। इसको बाद में डेक्कन के सेनापति मलिक अंबर और शिवाजी महाराजा द्वारा आगे बढ़ाया गया था। तो इनकी एक वो थी मेथड था इनका लड़ने का, राइट, छापेमार युद्ध पद्धति थी। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि स्पॉडियक स्पॉडिक वॉरफेयर या छापेमार छापेमार युद्ध पद्धति किसकी थी? तो राणा प्रताप जी की थी, जिसको बाद में जाकर डेक्कन के शिवाजी महाराज जी ने और मलिक अंबर जी ने जो है वो इसको उपयोग किया था, यानी कि इसको आगे बढ़ाया था, इसी पद्धति पे काम किया था। तो ये कुछ फैक्ट्स थे इनसे रिलेटेड जो जिसको जानने की बहुत ज्यादा आवश्यकता थी। गाइस काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ज्योग्राफी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आज हम लोग समझने वाले हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा इस टॉपिक को। ये टॉपिक न्यूज में हम लोग को क्यों देखने को मिला है उसके बारे में थोड़ी देर से मैं आपको बताऊंगा। और एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ, मेरे एक स्टूडेंट है और उन्होंने मेंशन किया था कि सर आप जब भी, भी बोलते हो कि थोड़ी देर बाद कराऊंगा उसी समय बता दिया करो। तो देखो मैं थोड़ी देर बाद इसलिए बोलता हूँ कि अनटिल अनलेस आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे किसी टॉपिक से रिलेटेड, तब आपको current affairs समझ में नहीं आएगा। पहले बेसिक्स क्लियर रखना थोड़ा जरूरी होता है, इसलिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ऐसी होती हैं कि जो पहले बताने वाली होती है, कॉन्सेप्ट्स पहले बताने वाले होते हैं, वो मैं पहले क्लियर करता हूँ, जिससे कि न्यूज को न्यूज आपको अच्छे से समझ में आ जाए, राइट। तो इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। बाकी मैं अगर आपको पहले वो न्यूज बता दूंगा वो ऊपर से चली जाएगी तो क्या मतलब, चीज वो पढ़ो ना जिससे बेसिक्स क्लियर हो आपके पहले, राइट, पहले कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। तो इसलिए मैं इस प्रकार से करता हूं कई बार।
तो देखो, हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा गोंडवाना लैंड के बारे में, उस समय की बात करेंगे जिस समय ये पूरी जो धरती थी और आज की डेट में जो हम लोग कॉन्टिनेंट्स देखते हैं वो बिखरे हुए नहीं थे, वो एक ही जगह पर थे, एक सिंगल लैंडमास हुआ करता था। तो उसके बारे में हम बात करेंगे, थोड़ी सी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में मैं आपको समझाऊंगा। फिर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मानसून का, इंडियन मानसून का, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। थोड़ा सा मतलब एक आइडिया दूंगा मैं आपको कि मानसून हमारा किस प्रकार से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा आइडिया मैं आपको ये आ, मतलब एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन का भी जो है वो देने वाला हूँ, ठीक है। तो ये सब चीजें अभी हम लोग कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस चीज से। पहले सबसे पहले तो मैं आपको ये गोंडवाना से इंडिया कैसे सेपरेट हुई उसका आइडिया देता हूँ। तो देखो, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में पहले मैं आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ। तो देखो, इस पूरी दुनिया में पहले एक समय था जिस समय पूरा का पूरा जो लैंड मास था, यानी कि जो जमीन जो थी पूरी की पूरी सिर्फ एक ही जगह पर थी। मतलब ये मान के चलो आज की रेट में हम लोग देखते हैं ओशियंस के बीच में अलग अलग हम लोग को कॉन्टिनेंट्स देखने को मिलते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। आज की डेट में इस प्रकार की हम लोग को मॉडर्न वर्ल्ड की अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार की इमेज आती है, दिखाई देती है जब भी, भी हम लोग धरती की बात करते हैं या मैप को देखते हैं। पहले ऐसा था, अगर पहले के समय का अगर मैं मैप बनाऊं तो मान के चलो कि शीट में ये मैप बन गया, ये था मैप कि एक जगह पर सिर्फ लैंडमास था, जमीन जो थी लैंडमास की थी, बाकी पूरी जगह पर पानी हम लोग को देखने को मिलता था, ठीक है। कुछ इस प्रकार की पिक्चर हुआ करती थी। और जो ये यहाँ पर एक ओशियन था जिसको बोलते हैं हम लोग टेथिस ओशियन, क्या बोलते हैं? टेथिस ओशियन। तो एक जो वो थी पानी था, टेथिस ओशियन था। फिर क्या किया इस टेथिस ओशियन ने, ये जो पूरा एक लैंडमास था यानी कि पूरी एक भूमि थी, उसको दो पार्ट में काट दिया, डिवाइड कर दिया इस टेथिस ओशियन ने। तो क्वेश्चन अगर ये आ सकता है कि पेंजिया को, तो ये टर्म भी आप याद रखना, पेंजिया इसको हम लोग कहते हैं, राइट। एक सिंगल लैंडमास जो हुआ करता था पहले के समय पे, राइट। फिर उसके बाद टेथिस ओशियन ने क्या किया, इस लैंडमास को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। ऊपर वाले रीजन को हम लोग लॉरेशिया कहते हैं, क्या कहते हैं बोलो मेरे साथ, लॉरेशिया। नॉर्थ वाला एरिया जो है वो लॉरेशिया का कहलाता है, और साउथ वाला एरिया जो था वो गोंडवाना लैंड, इसको हमने नाम दिया गोंडवाना, ठीक है। नीचे वाला एरिया गोंडवाना का। तो पहले एक सिंगल लैंडमास था, फिर टेथिस ओशियन ने इसको अलग कर दिया, काट दिया, राइट। तो ये दो पार्ट में लैंडमास डिवाइड हो गया। फिर टेक्टोनिक एक्टिविटीज हुई, राइट, सेस्मिक एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिली, अर्थक्वेक वाली एक्टिविटीज। तो अर्थक्वेक जब आता है तब हमें क्या देखने को मिलता है कि फॉल्ट क्रिएट कर देता है, वो दरार क्रिएट कर देता है, तो ये दरार वगैरह आ गई, राइट, टेक्टोनिक प्लेट्स पर हम लोग को देखने को मिली। फिर आगे चल के ये मॉडर्न वर्ल्ड बन गया। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट समझ में आया आपको? तो ये इस प्रकार की चीज कुछ हम लोग को देखने को मिली थी। तो ये अभी अभी के लिए आप ये समझो कि ये तीन चीजें कि पेंजिया क्या होता है, लॉरेशिया गोंडवाना क्या होता है, ऊपर वाला एरिया लॉरेशिया का, नीचे वाला एरिया गोंडवाना का, और फिर उसके बाद कुछ सालों के बाद इस प्रकार की इस स्ट्रक्चर हो गया। और इवन आज की रेट में भी ये पूरे जो स्ट्रक्चर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, स्पेशली अगर हम लोग गोंडवाना लैंड की बात करें या इंडिया की बात करें तो इंडिया गोंडवाना का हिस्सा है।
राइट। तो अगर इसकी हम लोग बात करें तो ये नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में याद रखना है आपको, नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में आज की रेट में भी फ्लो कर रहा है। आज की रेट में भी हमारा जो हिमालय जो है, हिमालय पर्वत, वो आज की रेट में भी बड़ा हो रहा है, उसकी हाइट इंक्रीज हो रही है। उसकी वजह यही है कि ये जो कॉन्टिनेंट है, ये लैंडमास जो है, ये जो भूमि है, धरती जो है, वो नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन की तरफ मूव कर रही है। हर साल लगभग कहा जाता है कि आज की रेट में चार सेंटीमीटर हर साल इसका मूवमेंट होता है, ठीक है। अभी तक यहाँ पे आपको बातें क्लियर हुई। एक और चीज आपको बताना चाहता हूं, अब इस इमेज पर ध्यान देना, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि दो पार्ट में जो है टेथिस ओशियन जो था उसने दो पार्ट में इस पेंजिया को डिवाइड कर दिया था। ऊपर वाले एरिया को हम लोग लॉरेशिया बोलते हैं, नीचे वाले एरिया को गोंडवाना हमने नाम दिया है। क्वेश्चन ये आ सकता है कि गोंडवाना जो है वो कौन से कौन से कॉन्टिनेंट्स का हम लोग को देखने को मिलता है, कौन सी कौन सी कंट्रीज यहाँ पर है। तो साउथ अमेरिका की कंट्री अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो हमें देखने को मिलता है, मडागास्कर आइलैंड जो है वो गोंडवाना का हिस्सा है, इंडिया गोंडवाना का हिस्सा है, ऑस्ट्रेलिया गोंडवाना का हिस्सा है और एंटार्क्टिका गोंडवाना का हिस्सा है। बाकी सब जो है वो लॉरेशिया का हिस्सा हम लोग को देखने को मिलता है। फिर हुआ क्या, उसके बाद हमने क्या चीज देखी कि गोंडवाना से धीरे धीरे करके सेपरेट होना शुरू हुई ये कॉन्टिनेंट्स, यानी कि फिर से सेस्मिक एक्टिविटी हुई, अर्थक्वेक हुआ, और ये ये सब चीजें जो हो रही थी वो उसमें हजारों साल लग गए, ठीक है। ये सब चीजें अलग अलग हो रही थी, ठीक है, ये कॉन्टिनेंट अलग अलग हो रहे थे। इंडिया भी जो है वो टूटा यहां से, राइट, एंटार्क्टिका ऑस्ट्रेलिया से अलग हुआ और टूट कर वो नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो है वो मूव करने लगा। और फिर आज की डेट में जिस हम लोग इंडिया को देखते हैं, जिस जगह पर वो आकर अटैच हो गया, फंस गया, यूरेशिया के साथ आकर टकरा गया। तो इंडियन पेनिनसुला जो है वो गोंडवाना का हिस्सा है और वो आकर यूरेशिया से टकराया है जो कि लॉरेशिया का हिस्सा था, राइट। तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है। और जब ये टकरा टकराया, और इवन एक और चीज ध्यान में रखना है, इंडिया अपने साथ मडागास्कर को भी लेकर जा रहा था, शिफ्ट हो रहा था, फिर बाद में मडागास्कर को हमने छोड़ दिया। मडागास्कर एक आइलैंड है, अगर आप देखेंगे अफ्रीका कॉन्टिनेंट की तरफ तो आप देखिएगा छोटा सा आपको Indian Ocean पर एक आइलैंड जो है वो नजर आएगा अफ्रीका के ईस्ट में, राइट। Indian Ocean पर एक आइलैंड नजर आएगा, वो मडागास्कर आइलैंड है। तो ये मडागास्कर आइलैंड और इंडिया जो है वो अलग हुए इससे, और फिर नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की तरफ मूव कर रहे थे और इंडिया आकर यूरेशिया से टकरा गई। जब इंडिया आकर यूरेशिया से टकराई उस समय क्या हुआ पता है? उस समय हमारा बर्थ हुआ हिमालय का। हिमालय पहले नहीं थी, बाद में आई हिमालय जब हमारा इंडिया जो है वो इससे टकराया। इसलिए तो बोलते हैं सबसे यंगेस्ट माउंटेन कौन सा है? हिमालय है, क्योंकि बाद में बने हैं ये। यार यूरेशिया पहले से ही था, इंडिया पहले से थी, फिर हिमालय बन गए। अब आप बोलोगे सर ये हिमालय कैसे बने, उस चीज को भी समझ लो, बहुत आसान भाषा में समझो। देखो आप अपने हाथ में अगर पेपर को पकड़ोगे ट्रे की तरह, जैसे ट्रे को उठा के हम लोग पानी देते हैं ना जब भी गेस्ट आते हैं घर में, तो आप ट्रे की तरह पेपर को पकड़ लो, एक पेपर को एक तरफ से इस डायरेक्शन में प्रेशर क्रिएट करो, अपने दोनों हाथ में ऐसे इस प्रकार से पकड़ के अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि एक दूसरे के पास में जो है वो पेपर को लेकर आओ। जब आप पेपर को एक दूसरे के पास में लेकर आओगे तो इस टाइप का फोल्ड नहीं क्रिएट हो जाएगा। आप प्रेशर क्रिएट करोगे दोनों जगह से अंदर की तरफ, तो इस तरीके का एक फोल्ड क्रिएट हो जाएगा। तो क्या समझे आप, प्रेशर इंडिया का, इंडिया का प्रेशर यूरेशिया के पास पड़ रहा था, ऊपर यूरेशिया थी ही, ऊपर से तो प्रेशर था ही लैंड मास का। जब ये प्रेशर पड़ा तो हमने बर्थ दे दिया हिमालय को। क्लियर हुई बात को, बात आपको कि नहीं हुई बताओ? तो ये चीज थी पूरी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में हमने बात करी और इस चीज के बारे में बात करी। अब ये सब चीजों के बारे में बात हम लोग क्यों कर रहे हैं तो उसके बारे में अभी आपको पता लगेगा, पहले आप थोड़ी सी थ्योरी जान लो। तो इंडिया गोंडवाना से कैसे सेपरेट हुई, तो ये बात है लगभग 140 मिलियन साल पहले। उस समय इंडिया सुपर कॉन्टिनेंट गोंडवाना का पार्ट थी। गोंडवाना और लॉरेशिया के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि गोंडवाना में कौन सी कौन सी हम लोग को कॉन्टिनेंट या कंट्रीज देखने को मिलती हैं। तो साउथ अमेरिका जो आज की रेट में है, अफ्रीका जो आज की रेट में, एंटार्क्टिका और ऑस्ट्रेलिया, तो ये सब गोंडवाना का हिस्सा हुआ करते थे, राइट। और टेथिस ओशियन, आपको याद आ रहा है अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक ओशियन बताया था जिसने सेपरेट किया था गोंडवाना को यूरेशिया से। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, यूरेशिया से या लॉरेशिया से गोंडवाना को किसके द्वारा सेपरेट किया गया, अलग किया गया, तो टेथिस ओशियन, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। फिर जब ये सुपर कॉन्टिनेंट स्प्लिट हुआ, अलग अलग हुआ, तो उस समय टेक्टोनिक प्लेट एक थी जो कि इंडिया और मॉडर्न मडागास्कर की हमें देखने को मिली थी, वो ड्रिफ्ट करने लगी, वो अलग होने लगी इस जगह से, राइट। और इंडिया फिर बाद में जाकर मडागास्कर से अलग हुई, मैंने आपको मडागास्कर दिखाया था, और फिर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन पर मूव करने लगी लगभग 20 सेंटीमीटर पर ईयर की स्पीड से। हर साल सिर्फ 20 सेंटीमीटर इंडिया जो है वो आज की रेट में जहां पर है उस जगह पर आ रही थी, मतलब कि यूरेशिया से टच होने के लिए आ रही थी। हर साल उसका जो मूवमेंट हो रहा था, कछुए की चाल चल रही थी, कछुए से भी कम, मतलब बहुत धीरे चाल चल रही थी, यानी कि अंदाजे के लिए कछुए का मान के चलो आप कि इतना कम, मात्र 20 सेंटीमीटर होता क्या अपनी स्केल में एक बार सेंटीमीटर को देखो, इतना सा डिस्टेंस सिर्फ एक साल में कवर करती थी, राइट। तो इसलिए इसको इतने साल लग गए यहां तक पहुंचने में। फिर बाद में आकर ये कॉन्टिनेंट टकराया, यानी कि ये पेनिनसुला टकराया यूरेशिया के साथ लगभग 50 मिलियन साल पहले, राइट। और फिर हिमालय को बर्थ दिया, हिमालय जो है वो ऊंचा हुआ टकराने के कारण प्रेशर क्रिएट हुआ और वो हिमालय बन गया, जिस चीज के बारे में मैंने आपको बताया था। आज की रेट में इंडिया अभी भी मूव कर रही है किस डायरेक्शन में, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन आपको ध्यान में रखना है। नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आज की रेट में भी इंडिया मूव कर रही है, आज की रेट में भी हिमालय जो है वो बढ़ रहा है, क्योंकि प्रेशर क्रिएट होगा तो हिमालय बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना। और स्पीड जो है वो आज की रेट में 4 सेंटीमीटर पर ईयर की बताई जाती है, लगभग 4 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की स्पीड बताई जाती है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को ध्यान में रखनी है। अब आप बोलोगे सर पहले 20 सेंटीमीटर अब 4 सेंटीमीटर, अरे पहले इंडियन पेनिनसुला के आगे कुछ नहीं था, कुछ भी नहीं था। आज की रेट में उसके आगे यूरेशिया है, यूरेशियन प्लेट है, जिसका भी तो प्रेशर पड़ता है ना, जो रेजिस्ट करती है इंडिया को, आगे नहीं बढ़ने देती। नहीं तो स्पीड 20 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की आज भी हम लोग रखें, राइट, नहीं रख पा रहे क्योंकि वहां से भी सामने से भी प्रेशर है। आप अपनी गाड़ी खाली रोड में चलाओगे, राइट, खाली रोड में चला रहे हो आप अपनी गाड़ी, अब आप आराम से अच्छी स्पीड में फ्री फ्लो चला सकते हो। अब आपको जो है वो आगे सामने रखी हुई गाड़ी को पीछे से धक्का देना है तो आपकी गाड़ी की तो स्पीड कम होगी ना, सामने वाली गाड़ी रेजिस्ट करेगी, राइट। तो ये वाली चीज है इस प्रकार से। तो यहाँ तक तो आप बात समझ गए हो, ठीक है। अब थोड़ी सी चर्चा इंडियन मानसून के बारे में भी कर लेते हैं, ठीक है। चलो इंडियन मानसून के बारे में थोड़ी देर से बताऊंगा, पहले ये वाला टॉपिक आपको समझा देता हूं जो न्यूज में था, क्योंकि वो अभी इंडियन मानसून के बारे में समझाएंगे बट वो इस टॉपिक से उतना ज्यादा रिलेट नहीं करता है, करता तो है बट उतना समझदारी के लिए उतना नहीं करता है कि इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, बट फिर भी बता दूंगा इंडियन मानसून के बारे में। तो आज की डेट में अभी एक स्टडी हुई है जिसमें बताया जा रहा है कि हमारे इंडिया का जो मानसून है, आज जो हमारे इंडिया का जो मानसून है, पहले इंडिया के अंदर ऐसा मानसून नहीं हुआ करता था। इंडिया के अंदर जो मानसून हुआ करता था पहले, वो जैसा आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया में जो मानसून हम लोग को देखने को मिलता है वैसा पहले इंडिया में मानसून हुआ करता था। ये क्या न्यूज है, इस चीज को समझो। तो अभी एक रीसेंट स्टडी हुई है जिसमें बताया गया है, स्टडी की गई फॉसिल लीव्स की, जो जीवाश्म पत्तियां जो होती हैं, जो पुरानी पत्तियां, जो पत्तियां 25 मिलियन साल पहले हुआ करती थी, तो उसके फॉसिल पाए गए, तो उसकी स्टडी की गई। स्टडी में साइंटिस्ट रिसर्चर को यह मिला स्टडी करके कि ये जो पत्तियां हैं ये दिखा रही हैं कि जिन क्लाइमेट पर ये पत्तियां जो है वो उगती हैं, यानी कि इन पत्तियों को जिन क्लाइमेट की आवश्यकता होती है वो क्लाइमेट आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, राइट। मतलब कि इंडिया में उगी हुई पत्ती 25 मिलियन साल पहले ये दर्शा रही है कि आज की डेट में जो ऑस्ट्रेलिया का जो मानसून जिस प्रकार का है वैसा पहले इंडिया में मानसून हुआ करता था। अब सिंपल सी चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि पहले के समय पे इंडिया भी तो किस कहां पर थी, साउथ में थी ना, सदर्न हेमिस्फीयर पर इंडिया थी, तो ऑस्ट्रेलिया भी उसी का हिस्सा है, गोंडवाना कॉन्टिनेंट का, सुपर कॉन्टिनेंट का, है ना, तो ऑस्ट्रेलिया भी उसका हिस्सा है। तो इंडिया की जो पत्ती जिस प्रकार की पहले होगी उसी प्रकार की तो आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया की पत्तियां होंगी। अब ऑस्ट्रेलिया का मानसून होगा या क्लाइमेट होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया साउथ में है, इंडिया भी पहले साउथ में थी, इसी लैटिट्यूड में थी, बट इंडिया ने क्या किया, मूव करके हायर लैटिट्यूड पे आ गई, और हायर लैटिट्यूड पे आएगी तो ऑब्वियस ही बात है कि टेम्परेचर चेंज होगा ही होगा, क्लाइमेट चेंज होगा ही होगा, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट है समझने का कि ऐसा क्यों हुआ। तो अगर आपने ये वाली चीज कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ी होगी तो आप तुरंत क्लिक कर जाओगे कि ऑस्ट्रेलिया के साथ कैसे रिलेट किया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया एक ही सुपर कॉन्टिनेंट का हिस्सा थे गोंडवाना का, है ना। और फिर इंडिया ड्रिफ्ट कर गई ऊपर की तरफ, ऑस्ट्रेलिया जो है वो ईस्ट की तरफ ड्रिफ्ट कर गई थोड़ा, है ना। तो हमने क्या देखा, ऑस्ट्रेलिया तो अभी भी सदर्न हेमिस्फीयर पर है, बट इंडिया नॉर्थ की तरफ मूव कर गई। तो जब पुरानी पत्तियों की जब स्टडी की गई, जिस समय जो इंडिया जो थी वो इसी सब इसी के आसपास थी, यानी कि 25 मिलियन साल पहले की भी बात करें तो भी क्लाइमेट का ऐसा, अगर पेड़ की बात कर रहे हैं तो पत्तियों का क्लाइमेट जो है, मतलब जो रिकॉर्ड किया गया, तो वो इस तरीके से दर्शा रहा था कि आज की डेट में जो सदर्न हेमिस्फीयर में जैसा क्लाइमेट है वैसा क्लाइमेट एक समय पर इंडिया पे हुआ करता था। तो इसने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की चीज बताई, राइट। तो इसलिए आपको कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को पढ़ना जरूरी था पहले, तब जाकर ये कॉन्सेप्ट क्लियर होता, राइट। तो ये वाली चीज है। तो और पुरानी चीजों को समझकर, पुराने इंडियन मानसून को समझकर कि किस प्रकार से इंडियन मानसून चेंज हो सकता है, तो वो मदद करेगा आने वाले समय में कैसा मानसून होगा उसकी हमें प्रेडिक्शन प्रोवाइड करा देगा। यानी कि पहले कैसा क्लाइमेट था, ये क्लाइमेट कैसे और चेंज हो सकता है आने वाले समय में, उसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग जो है ये क्रिएट करने में मदद कर रही है ये स्टडी, ठीक है। तो इसलिए ये स्टडी इंपॉर्टेंट है। स्टडी से रिलेटेड कुछ बातें करें तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स जो हमें देखने को मिलते हैं, जो पत्तियां हैं उसका, उसकी रूपात्मक विशेषता यानी कि पत्तियों को देखा गया, राइट, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को देखा गया फॉसिल लीव्स के, राइट, पुरानी पत्ती यानी कि जो फॉसिल बन गई थी पूरी, तो उसको देखा गया। और इन सब पत्तियों को अलग अलग जगह से कलेक्ट किया गया, जैसे कि हम बात करें डेक्कन वॉल्केनिक प्रोविंस से कलेक्ट किया गया। ये चीज आपसे पूछी जा सकती है। ईस्ट गारो हिल्स कहां पर है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है प्रीलिम्स में, तो आपको मेघालय ध्यान में रखना है। गुरा माइन कहां पर है, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको राजस्थान ध्यान में रखना है कि राजस्थान में गुरा माइंस है। और माकुम कोल फील्ड कहां पर है, अगर ऐसा आ जाए तो आसाम आप ध्यान में रखना। तो देखो यहां यहां से पत्तियां कलेक्ट की गई और उस पर स्टडी की गई। स्टडी करके पता लगा कि यार ये तो क्लाइमेट तो अलग बता रहा है, आज की रेट में जैसा इंडिया के अंदर क्लाइमेट, इंडिया के अंदर आज की रेट में मानसून जैसा है वैसा तो इन पत्ती में कुछ नहीं दिखाई दे रहा। पत्तियों की स्टडी की गई, पत्तियों के एपेक्स को देखा, राइट, उसके बेस को देखा, उसके शेप्स को देखा, तब लगा कि यार जो ये पत्ती दिखा रही है कि किस प्रकार का क्लाइमेट पहले हुआ करता था वैसा आज की रेट में नहीं है। बट अगर हम लोग ऑस्ट्रेलिया की तरफ देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया में कैसा मानसून है, अगर आज की रेट में हम लोग देखें तो लग रहा है कि हाँ यार पहले ऑस्ट्रेलिया जैसा मानसून हुआ करता था इंडिया में भी। तो चीजें कहाँ चली गई, चीजें कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की तरफ चली गई कि अच्छा पहले के समय पे गोंडवाना था इसलिए ऐसा हो रहा है कि हमें चेंजेस नजर आ रहे हैं मानसून में, राइट। तो ये वाली चीज आपको समझनी है, राइट। और ये रिजल्ट इंडिकेट यही चीज करता है कि फॉसिल की जो पत्तियां जो इंडिया में हमें देखने को मिली उसने ऑस्ट्रेलियन टाइप मानसून को अडॉप्ट किया था, राइट, जो कि आज की डेट में इंडियन मानसून हमें नहीं देखने को मिल रहा है, राइट, जिस प्रकार का जैसे कि वो पत्ती बता रही है, राइट। और यही चीज बताई गई कि इंडिया जो है वो गोंडवाना से सेपरेट हुई थी और 9000 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ जो है वो मूव कर गई थी, राइट, सदर्न हेमिस्फीयर से। तो मैंने आपको क्या बोला, सदर्न हेमिस्फीयर पे ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो लैटिट्यूड में चेंजेस आ रहे हैं, अब लैटिट्यूड में चेंजेस आएंगे तो डायरेक्टली क्लाइमेट, टेम्परेचर सब चीज में चेंज आएगा ही आएगा, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली और लगभग इसको 160 मिलियन साल लग गए थे टच करने में यूरेशिया को, राइट। और फिर जब ये रिकंस्ट्रक्टेड टेम्परेचर डेटा को देखा गया तो उसमें मिला हमें कि क्लाइमेट जो था वो गर्म था, ट्रॉपिकल से सब ट्रॉपिकल की तरफ आगे बढ़े तो उसमें फॉसिल की जो साइट्स थी उनको जब स्टडी किया गया तो उसमें भी टेम्परेचर वेरी कर रहा था। पहले एक जगह पर जो टेम्परेचर हुआ करता था वो सोलह, अ, 16.3 डिग्री सेल्सियस से लेकर 21.3 21.3 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस दिखा रहा था कि मतलब कि पहले जो इंडिया का जो टेम्परेचर था वो अलग था, अभी अलग है। क्यों अलग है हम जान गए ना कि शिफ्ट हो रहा है, लैटिट्यूड में चेंज आ रहा है, इसलिए टेम्परेचर अलग हुआ है ना। तो ये अंडरस्टैंडिंग रखो अपने अंदर। और सभी फॉसिल की जितनी भी साइट्स थी वहां पर एक्सपीरियंस किया गया कि पहले बहुत तेज बारिश हुआ करती थी। एक चीज और मैं आपको बताता हूं, एक स्टडी के थ्रू यह भी पता लगा था आज की डेट में जो हमारा राजस्थान जो है ना, वहां पर मछलियों की हड्डियां भी पाई गई थी, राइट। मछलियों की, मतलब एक समय पर वो जो रेगिस्तान जो था वो समुद्र हुआ करता था, यानी कि वहां पर पानी हुआ करता था। इवन प्लांट्स, पेड़, कहा जाता है कि कुछ एरिया पर वहां के फॉरेस्ट भी हुआ करते थे, जंगल हुआ करता था, राइट। तो इंडिया पहले, क्योंकि वो क्लाइमेट जो है वो सपोर्ट करता था ये सब एक्टिविटी को, और अभी का जो क्लाइमेट है लैटिट्यूड में जो शिफ्ट हुआ वो क्लाइमेट सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो ये चीज है मेन जो आपको समझने वाली है, राइट। और रेनफॉल भी वेरी करती थी, 191.6 सेंटीमीटर से 232 सेंटीमीटर का वेरिएशन हम लोग को इसमें देखने को मिलता था, रेनफॉल में भी, बारिश में भी, है ना। तो ये वाली चीज है। तो ये चीज आपको तो क्लियर हो गई, राइट। तो बट हमने थोड़ी सी मानसून की भी चर्चा करी, तो मानसून के बारे में भी थोड़ी सी कुछ चीजें जान लो। तो अगर क्वेश्चन आता है कि इंडिया का क्लाइमेट कौन सा क्लाइमेट है, तो आपको ध्यान में रखना है मानसून टाइप क्लाइमेट है इंडिया का। और एशिया के अंदर इस प्रकार का जो क्लाइमेट है वो साउथ से साउथ ईस्ट में पाया जाता है, राइट, देखने को मिलता है। चार सीजनल डिवीजन में से हम लोग को देखने को मिलता है इंडिया के अंदर मानसून के दो डिवीजन है। एक तो साउथ वेस्ट मानसून, आपने सुना होगा इसके बारे में, और एक रिट्रीटिंग मानसून जिसको हम लोग नॉर्थ ईस्ट मानसून भी जो है वो कहते हैं। साउथ वेस्ट मानसून से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स जानो आप, जैसे कि इसमें जो जो बारिश जो होती है, रेनफॉल जो हमारे यहाँ होती है, वो जून से लेकर सितंबर के बीच में जब रेनफॉल होती है तो रेनफॉल साउथ वेस्ट की तरफ से आती है, साउथ वेस्ट मानसून की तरफ से आती है। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि जून और सितंबर के बीच में जो बारिश होती है उसके लिए कौन सा मानसून रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन पहले आ चुका है। तो साउथ वेस्ट आपको याद रखना है, बस फैक्ट एक ध्यान में रखना है। रिट्रीटिंग मानसून जो होता है वो अक्टूबर और नवंबर, ठंडियों के समय पे जो वर्षा होती है, बारिश होती है, वो रिट्रीटिंग मानसून वाली होती है कि एक बार मानसून जो है वो वापस जा रहा है, राइट, तो वो चीज कही जाती है उसको। और अच्छा, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर कुछ फेस्टिवल्स के नाम लिखकर बताएं कि कौन से कौन से फेस्टिवल्स हम लोग को साउथ वेस्ट मानसून पर देखने को मिलते हैं इंडिया के अंदर और रिट्रीटिंग मानसून सीजन पर देखने को मिलते हैं। बताओ जरा कौन से कौन से फेस्टिवल हैं, इसके बारे में भी पहले पढ़ा चुका हूं मैं। तो कौन से कौन से फैक्टर्स हैं जो कि साउथ वेस्ट मानसून को बनाने में इन्फ्लुएंस करते हैं। तो आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, तीन चार फैक्टर याद रखने हैं, जैसे कि हीटिंग और कूलिंग वाला फैक्टर, जमीन का और पानी का, जो कि लो प्रेशर क्रिएट करता है लैंडमास के ऊपर, जमीन के ऊपर, और समुद्र में हम लोग को हाई प्रेशर देखने को मिलता है। और आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो कि लो प्रेशर जहां पर भी बिल्डअप होता है वहां पर उसकी तरफ जो है वो हवाएं आती है, विंड जो है वो लो प्रेशर की तरफ मूव करती है हाई प्रेशर से। समुद्र में हाई प्रेशर बना, जमीन में लो प्रेशर बना, तो क्या हो रहा है, समुद्र से जमीन की तरफ जो है वो विंड आ रही है। तो अभी जो साउथ वेस्ट मानसून में क्या होता है, समुद्र से ही तो हवा आती है इंडिया की तरफ, है ना, और फिर हमारा हिमालय जो है उन हवाओं को टकरा के रोक देता है, बोलता है चलो चलो वापस जाओ, यहीं पर ही वर्षा करो, उस तरफ मत जाना। और हमारा हिमालय आपको ये भी पता होगा वो उधर से उस तरफ से, यानी कि चाइना की तरफ से और ये है ना तिब्बत, इसकी तरफ से जो ठंडी हवा आती रहती है उसको रोकता है ये, राइट। ये हमारा हिमालय, तो ये हमारा हिमालय भी हमें, हमारे जो आज की डेट में जो मानसून जो बना है उसके लिए हिमालय भी रिस्पॉन्सिबल है। तो एक फैक्टर हिमालय भी है, वो भी याद रखना, अभी आगे चल के बताऊंगा वैसे। तो लो प्रेशर और हाई प्रेशर का मैं आपको समझा रहा था कि कॉन्सेप्ट ये कैसा होता है, लो प्रेशर और हाई प्रेशर। इसको समझने के लिए आप अपने घर में, पता है आपको कि आप कुछ भी, जैसे पानी आप गर्म कर रहे हो, ठीक है, आप अपने घर में जब पानी गर्म करते हो क्या होता है, आप देखते हो कि भाप जो है वो बनती है। अब भाप बन रही है तो कहाँ जा रही है, आपको दिख रहा है भाप बन के ऊपर की तरफ जा रही है। आप बोलोगे सर ऊपर की तरफ भाप बन के जा रही है। मैं बोलता हूं सूरज है, सूरज ने धरती को, जमीन को गर्म किया, तो गर्माहट जहां पर भी होगी, गर्मी जहां पर भी होगी, हवा ऊपर की तरफ राइज करेगी। तो ये चीज ध्यान में रखना, जब भी, भी गर्मी होती है, जब भी, भी हमें देखने को मिलता है कि, अ, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो जमीन मतलब कहीं से भी हवा जो होती है गर्म होती है, और हवा जब गर्म होती है तो हल्की हो जाती है और वो ऊपर की तरफ मूव कर जाती है। जैसे कि केस आपने इसमें देखा कि जब भी, भी आप पानी गर्म करते हो इवेपोरेशन होता है, ऊपर की तरफ हवा चली जाती है। अब मैंने देखा कि जमीन पर गर्मी हुई, हमारे यहाँ पे गर्मी का मौसम आया, सूरज ने हमारी धरती को, हमारी जमीन को जो है वो, हमारे इंडिया की जमीन को गर्म कर दिया। अब जब जमीन को गर्म किया, और सिर्फ जमीन की बात नहीं है, हमारे यहाँ पर जैसे, अ, प्लेटूज वगैरह है, पठार वगैरह है, राइट। अगर स्पेशली इसमें मेन रोल जो होता है वो वाले प्लेटू का होता है, क्या बोलते हैं ये तिब्बत प्लेटू का मेन रोल इसमें हम लोग को देखने को मिलता है, जिसको सूरज गर्म कर देता है। गर्म करता है तो हवा ऊपर की तरफ जा रही है। अब जब हवा ऊपर की तरफ जा रही है तो मैंने आपको क्या समझाया था, लो प्रेशर जहां पर भी क्रिएट होता है तो हवा ऊपर की तरफ जा रही है, नीचे खाली हो गया, खाली हो गया मतलब लो प्रेशर बन गया। हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आती है। समुद्र में हाई प्रेशर होता है और हाई प्रेशर से हवा लो प्रेशर की तरफ मूव कर जाती है। ठीक है, समझ में आई वाली बात आपको? तो हीटिंग और कूलिंग का डिफरेंशिएशन जमीन पर और पानी पर, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है मानसून लाने के लिए। और जहां पर लैंडमास जो होता है, इंडिया की जो जमीन होती है वहां पर लो प्रेशर रहता है, समुद्र जो रहता है वहां पर हाई प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है। फिर आईटीसीजेड की यहां पर बात होती है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन की हम लोग को बात फिर देखने को मिलती है। फिर जब इस प्रकार का जब हाई प्रेशर का फिनोमिना क्रिएट होने लगता है तो गंगा नदी का, गंगा का जो प्लेन हम लोग को, गंगा नदी का जो प्लेन हम लोग को देखने को मिलता है, वहां पर गर्मियों के समय पर ये आईटीसीजेड जो है वो शिफ्ट कर जाता है, यानी कि बहुत तेज वहां पर गर्मी हो रही होती है, लो प्रेशर ऊपर की तरफ जा रहा होता है, तो ये आईटीसीजेड जो है वो शिफ्ट कर जाता है इक्वेटर से 5 डिग्री नॉर्थ की तरफ। और जैसे ही ये 5 डिग्री नॉर्थ की तरफ शिफ्ट करता है, इसे हम लोग मानसून ट्रफ भी बोलते हैं और फिर मानसून सीजन हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ये दूसरा फैक्टर क्या हो गया, लिखोगे आप। पहला फैक्टर आपने देखा heating cooling, right, low pressure high pressure, right, और कॉन्सेप्ट समझ लिया आपने वाले। दूसरा फैक्टर आईटीसीजेड का हम लोग को देखने को मिलता है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन का।
तीसरा फैक्टर हमें देखने को मिलता है कि हाई प्रेशर का एरिया जो है वो मडागास्कर के ईस्ट में हम लोग को देखने को मिलता है। अप्रोक्सीमेटली Indian Ocean पर 20 डिग्री साउथ पर ये हाई प्रेशर क्रिएट होता है। अब ये मडागास्कर कहां पर है? Indian Ocean पे, समुद्र के पास ही है। और इंडिया से अगर आप मडागास्कर को देखोगे कहां पर आपको दिखाई देगा? साउथ वेस्ट की तरफ दिखाई देगा। तो साउथ वेस्ट में हमने क्या बोला, एक हाई प्रेशर का जोन क्रिएट हो रहा है, इंडिया में लो प्रेशर का जोन क्रिएट हो रहा है। तो हाई प्रेशर से हवा कहां पर आएगी? लो प्रेशर की तरफ आएगी। हवा जब आएगी तो अपने साथ क्या लेकर आएगी? बादल लेकर आएगी, राइट। क्योंकि सूरज तो इस वाले एरिया को भी गर्म कर रहा है, राइट। अब गर्म जहां पर भी हो रहा है, इवेपोरेशन हो रहा है, इवेपोरेशन हो रहा है तो ऊपर बादल बन रहा है, समुद्र के ऊपर बादल बन रहे हैं। और ये हवा जो होती है, हाई प्रेशर जो होती है, वो अपने साथ विंड जो होती है बादल को भी अपने साथ ढकेल कर लाती है। समझे आप बात को? तो ये वाली चीज है। इसके अलावा मैंने आपको बोला था एक फैक्टर होता है तिब्बत, जो तिब्बत का जो पठार हम लोग को देखने को मिलता है, तो गर्मियों के सीजन पे बेहद गर्म हो जाता है वो, राइट, बेहद गर्म हो जाता है। और जब भी, भी गर्म होगा तो वर्टिकल एयर करंट ऊपर की तरफ जो है वो हवा जाती हुई हम लोग को नजर आएगी। तो उस समय हम लोग देखते हैं कि इस प्लेटू पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है और ये समुद्र से 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है। समुद्र से 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर लो प्रेशर ऊपर क्रिएट हो रहा है, तो ऊपर के बादल जो होंगे वो यहां पर आ जाएंगे, शिफ्ट करेंगे। बात समझे आप? और ना ही सिर्फ इतना, ऊपर चलती है westerly jet stream. Westerly jet stream का मूवमेंट भी हम लोग को देखने को मिलता है, वेस्टर्ली चलती है, नॉर्थ पर हम लोग को देखने को मिलती है, हिमालय के नॉर्थ पर वेस्टर्ली चल रही होती है। और ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम का भी प्रेजेंस हम लोग को इंडियन पेनिनसुला के ऊपर समर पर देखने को मिलता है। तो ये जो ये जो हवाएं होती हैं, जेट स्ट्रीम जो होती हैं, ये भी अपने साथ जो है वो बादलों को लेकर आती है, राइट, और फिर वर्षा करती है हमारे इंडिया के अंदर। अब देखिए ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट की मौजूदगी भी एक फैक्टर है जो कि इंडियन मानसून को इन्फ्लुएंस करती है और इसे हम कहते हैं अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट। अब मैं आपको एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के कॉन्सेप्ट को भी समझाता हूं। तो नॉर्मल तौर पर जब भी भी tropical eastern south Pacific ocean, ठीक है, किसकी बात कर रहा हूं मैं? साउथ पैसिफिक ओशियन की बात कर रहा हूं, पैसिफिक Indian Ocean की बात नहीं कर रहा। जब यहां पर हाई प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है और ट्रॉपिकल ईस्टर्न Indian Ocean पर लो प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है, तो पैसिफिक ओशियन से हवा Indian Ocean की तरफ आती है। बट कुछ सालों में ये रिवर्स हो जाता है, मतलब कि प्रेशर कंडीशन जो होती है वो ईस्टर्न पैसिफिक ओशियन की लो हम लोग को देखने को मिलती है, जहां पर लो लो प्रेशर होता है, और Indian Ocean पर हाई प्रेशर हमें देखने को मिलता है। तो Indian Ocean से हवा जो होती है वो किस तरफ जाती है? वो इसकी तरफ जाती है, राइट, वापस रिवर्स के डायरेक्शन में हम लोग को देखने को मिलती है, हवा चली जाती है Indian Ocean से। तब हम लोग को बैड मानसून की स्थिति देखने को मिलती है, क्योंकि Indian Ocean के पास, Indian Ocean पर बनाए गए सूरज ने जितने भी बादल बनाए थे वो वापस ढकेल के पैसिफिक की तरफ चले गए। तो इस पीरियड के अंदर जो चेंज हम लोग को प्रेशर कंडीशन में देखने को मिलता है उसे हम लोग सदर्न ऑसिलेशन कहते हैं, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, एक जानकारी होनी चाहिए, राइट। और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडियन मानसून का और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का, right, general studies point of view से, क्योंकि देखो current affairs में जो भी चीज आएगी और जीएस में जो भी चीज आएगी वो आपस में इंटरलिंक होगी। आप ज-, आप जनरल स्टडीज की जो आप तैयारी कर रहे हो और current affairs में अगर ये सब टॉपिक्स आप देख रहे हो, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, इंडियन मानसून, इसको आपको अपने पास अच्छे से थरो करके रखना है, क्योंकि ये सब ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनसे रिलेटेड एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप तो बोल रहे हो जीएस के लिए मैं तो पूरा जीएस पेपर 1 2 3 4 कवर कर रहा हूं, बट सिविल सर्विसेज के अंदर क्या होता है, current affairs में जो चीज आती है उसी को जीएस के साथ लिंक करके आपको जीएस के क्वेश्चन बना के दे दिए जाते हैं। इसलिए तो मैं बोलता हूं, मैं जो पढ़ा रहा हूं यहाँ पर और दावे के साथ कहता हूं, उसकी प्रूफ भी देता हूं नीचे डिस्क्रिप्शन पर कि मैं जो पढ़ा रहा हूं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे। रिवीजन करते रहा करो, जो इंस्ट्रक्शंस देता हूं कि आपको इन टॉपिक पर बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट करके अच्छे से पढ़ना, इससे रिलेटेड और डिटेल्स हासिल करनी है, वो किया करो, राइट। तो जो टास्क देता हूं, जो बोलता हूं वो किया करो, उससे फायदा आप ही को मिलेगा। अब हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर 2 के टॉपिक्स को। पेपर 1 से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे, आज थोड़े ज्यादा टॉपिक्स थे, बट फिलहाल मतलब वैसे तो नॉर्मल तौर पर हमें नहीं देखने को मिलता जीएस 1 से रिलेटेड 3-4 टॉपिक आ जाए, राइट, एक दो इक्का दुक्का ही ज्यादातर देखने को मिलते हैं और कभी-कभी इस प्रकार के लेंदी, लेंदी टॉपिक थोड़े से आ जाते हैं। अब देखो Drug 2-deoxy-D-glucose की यहां पर हम लोग बात करेंगे, टू डी जी की हम लोग बात करने वाले हैं। तो ये क्या है इसको हम लोग समझते हैं। तो बताया जा रहा है DCGI, drug controller general of India, इन्होंने इमरजेंसी अप्रूवल जो है वो दे दिया है, राइट, डीआरडीओ की टू डी जी ड्रग को, टू डी जी दवाई को, कोरोना वायरस के जो मॉडरेट से सीवियर केसेस जो हम लोग को देखने को मिलते हैं उनका इलाज करने के लिए अब डीआरडीओ की इस दवाई का उपयोग किया जाएगा। तो ये दवाई किसकी है आपको ध्यान में रखना है, डीआरडीओ की। 2-deoxy-D-glucose, टू डी जी दवाई जो है वो डीआरडीओ के द्वारा बनाई गई है। टू डी जी मदद करती है रिकवरी करने में, जो भी हॉस्पिटलाइज पेशेंट होते हैं वो जल्दी से जल्दी रिकवर कर सकें और उनके जो ऑक्सीजन की जो डिपेंडेंसी होती है वो खत्म हो जाती है, राइट, यानी कि इस दवाई को लेने के बाद ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है उनको, डिपेंडेंसी जो होती है वो खत्म हो जाती है। ये जो दवाई है टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज, इसे डीआरडीओ की institute of nuclear medicine and allied science, जो कि हम लोग को, अ, देखने को मिलती है, डीआरडीओ की एक इंस्टीट्यूट है न्यूक्लियर मेडिसिन की, राइट। तो इन्होंने हैदराबाद की डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के साथ कोलैबोरेशन करके ये दवाई बनाई है, ठीक है। तो ये वाला एक फैक्ट आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब बात करेंगे Arctic Science Ministerial मीटिंग के बारे में, तो इसके बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो इंडिया जो है गाइस पार्टिसिपेट कर रही है तीसरी Arctic Science Ministerial मीटिंग में। ये एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म हम लोग को देखने को मिलता है जहां पर डिस्कस किया जाता है रिसर्च और कॉर्पोरेशन को आर्कटिक क्षेत्र में, कि आर्कटिक क्षेत्र में जो है वो रिसर्च किया जाए और कंट्री जो है वो मिलकर कॉपरेट करें और ज्यादा से ज्यादा आर्कटिक क्षेत्र में रिसर्च करने के ऊपर काम करें, आर एंड डी पर काम करें। कुछ फैक्ट्स की बात करते हैं इसी से रिलेटेड, तीसरी Arctic Science Ministerial मीटिंग से रिलेटेड। तो पहली तो मीटिंग जो है थी वो ए एस एम वन और ए एस एम टू जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में हुई थी 2016 में और जर्मनी में हुई थी 2018 में। तो यूएस और जर्मनी में ये दो मीटिंग हुई है अभी तक, राइट। इसकी और तीसरी जो मीटिंग है इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है आइसलैंड और जापान के द्वारा, और पहली मिनिस्टेरियल मीटिंग जो है वो एशिया के अंदर ये हमें देखने को मिल रही है। ये मीटिंग जो है वो डिजाइन की गई है अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराने के लिए वेरियस स्टेक होल्डर्स को, जिससे कि वो साथ में मिलकर ये समझ सकें, आर्कटिक क्षेत्र में डेवलपमेंट के बारे में समझ सकें, एंगेज हो सकें, मिलकर काम कर सकें, मॉनिटर मॉनिटर कर सकें आर्कटिक क्षेत्र को। क्यों मॉनिटर करना है आर्कटिक क्षेत्र को? क्योंकि गाइस आज की डेट में क्लाइमेट चेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो रहा है, और आर्कटिक क्षेत्र को मॉनिटर करके पता लगा सकते हैं कि कितनी जो बर्फ है वो पिघल रही है, कितने ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, आइस शीट्स कितनी तेजी से मेल्ट हो रही है, जिससे कि एक्शंस लिए जा सकें उसके अकॉर्डिंग, राइट। और ये जब मेल्ट होगी तो क्या होगा पता है, समुद्र का लेवल इंक्रीज होगा, और समुद्र का लेवल जब इंक्रीज होगा तो काफी सारे बताया जा रहा है छोटे छोटे आइलैंड समुद्र के नीचे आ जाएंगे, मतलब कि वहां पर लाइफ बचेगी नहीं, जो आज की डेट में लाइफ है ना वो बचेगी नहीं। तो ये बहुत बुरी स्थिति आने वाले समय में हो सकती है। और इस साल की जो थीम है इसकी वो है नॉलेज फॉर सस्टेनेबल आर्कटिक। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और इस प्रकार के इंटरनेशनल कोलैबोरेशन की और कॉपरेशन की क्या आवश्यकता आर्कटिक क्षेत्र के लिए, तो मैंने आपको समझा ही दिया, एक आइडिया दे दिया। आर्कटिक वार्मिंग, इस क्षेत्र पर गर्मी हो रही है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, आइस मेल्ट हो रही है, जो कि दुनिया भर का मेन कंसर्न आज की डेट का हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो क्लाइमेट को रेगुलेट करने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया हम लोग को देखने को मिलता है, जिसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग की आवश्यकता होती है। सी लेवल्स के बारे में मैंने आपको समझाया कि ये जब मेल्ट होते हैं तो सी लेवल इंक्रीज होता है, उसकी मॉनिटरिंग करनी होती है। बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि सी लेवल इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, तो ऑब्वियसली बात है काफी सारी जो स्पीसीज है वो लुप्त हो जाएंगी। काफी सारे ऐसे जो एरिया है जहां पर इन स्पीसीज का घर है, हैबिटेशन, वो खत्म हो जाएगा क्योंकि वो पानी के नीचे चला जाएगा। मोर ओवर हम लोग को काफी सारे एविडेंस देखने को मिल रहे हैं कि आर्कटिक और इंडियन ओशियन इनके बीच में एक कनेक्शन है, राइट, जो कि इंडियन मानसून मानसून को मॉड्यूलेट यानी कि इसका नियंत्रित करने में बताया जा रहा है, यानी कि इंडियन मानसून को आर्कटिक के अंदर कोई भी चेंज आते हैं तो इंडियन मानसून पे भी हम लोग को चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो ये कनेक्शन भी यहाँ पर बताया गया। तो देखो इंडियन मानसून फिर से आ गया, हमने अभी समझा भी इंडियन मानसून के बारे में, और और भी कुछ फैक्ट जो है वो इंडियन मानसून से रिलेटेड आप जो है वो नोट डाउन करके रखो, जो भी आपको फैक्ट मिल रहा है, आप जनरल स्टडीज में इंडियन मानसून के बारे में पढ़ रहे हो, राइट, तो उसके फैक्ट वगैरह लिखते चलो, राइट। और इससे मदद मिलेगी बहुत बेहतर तरीके से समझने में पूरी फिजिकल प्रोसेस को, राइट। जो आर्टिक सी जो मेल्ट हो रही है तो उसका इंपैक्ट हमारे इंडियन मानसून के ऊपर क्या पड़ने वाला है, उसको समझने में बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। और इंडिया और आर्कटिक क्षेत्र की बात करें गाइस तो 2013 से ही इंडिया एक ऑब्जर्वर स्टेट स्टेटस के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रहा है आर्कटिक काउंसिल में, जहां पर टोटल 12 कंट्रीज हैं, Japan, China, France, Germany, UK, Italy, Switzerland, Poland, Spain, Netherland, Singapore और साउथ कोरिया। तो ये सब कंट्रीज हम लोग को देखने को मिल रही है, जिसमें इंडिया जो है वो एज अ ऑब्जर्वर स्टेटस के तौर पर हमें नजर आ रहा है। इंडिया जो है वो 1920 से ही इस क्षेत्र के साथ एंगेज करता आ रहा है।
जब हम लोग ने देखा था कि सालवार्डी ट्रीटी साइन करी थी, राइट, 1920 में, तो उस समय से ही हम लोग जो है वो इस क्षेत्र पर, आर्टिक क्षेत्र पर जो है वो एंगेज करते हैं, यानी कि वहां से जुड़े हुए हैं, राइट। जुलाई 2008 में इंडिया ने परमानेंट रिसर्च स्टेशन जो है वो आर्टिक पर, जिसका नाम है हिमाद्री, पहले पूछा जा चुका है इससे रिलेटेड क्वेश्चन, ये हम लोगों ने सेटअप किया हुआ है, राइट। और ये कहां पर किया हुआ है? नॉर्वे पर हम लोगों ने किया है, वहां पर एक सालबार्ड एरिया है, राइट। और सालबार्ड एरिया और ये जो एरिया है इसका नाम है N Y A L E S U N D, Alesund, Ny Alesund, right. और हमने डेवलप भी किया है एक मल्टी सेंसर ऑब्जर्वेटरी को, मूर्ड ऑब्जर्वेटरी को, जिसे इंडिया आर्क का नाम दिया हुआ है, और ये जुलाई 2014 से हमें देखने को मिल रही है। हमने इसे कॉन्ग्स जॉर्डन जॉर्ड पर जो है वो स्थित किया है, यानी कि उसको वहां पर सेटअप किया है मल्टी सेंसर को, राइट। और जो रिसर्च हमारी आर्टिक क्षेत्र पर हम लोग को देखने को मिल रही है, तो वो जो हम लोग कंडक्ट करते हैं उसे प्रमोट करता है national centre for polar and ocean research, जो गोवा में हमें देखने को मिलता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर आता है। फर्दर इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन हम लोग को देखने को मिलता है, तो इंडिया ने प्लान्स शेयर किए हुए हैं कि कैसे आर्टिक क्षेत्र में स्पेशली जो ऑब्जर्व ऑब्जर्विंग जो सिस्टम्स हैं, राइट, यानी कि जो ऑब्जर्व करेंगे पूरा आर्टिक क्षेत्र में क्या चेंजेस आ रहे हैं, तो उसके लिए हमने कंट्रीब्यूट किया हुआ है। इन सीटू और रिमोट सेंसिंग के, के थ्रू हम लोगों ने कंट्रीब्यूशन अपना दिया हुआ है। और इस क्षेत्र पर गाइस लंबे समय तक मॉनिटरिंग कर सकें उस पर भी जो हम लोग जो है वो काम कर रहे हैं, राइट। और हम लोगों ने NISAR NASA ISRO synthetic aperture radar satellite mission launch करने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, जिसे हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स के साथ कोलैबोरेट करके तैयारी कर रहे हैं, जिसका मेन एम ये है कि पूरे दुनिया भर में मेजरमेंट हम लोग को करना है कि किस प्रकार से चेंजेस लैंड सरफेस का हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये एडवांस रडार इमेजिंग के थ्रू ये चीज की जा रही है, यानी कि पूरे एरिया का जो है वो कि क्या चेंजेस पूरे एरिया में रियल टाइम चेंजेस किस प्रकार के हो रहे हैं, तो उसकी जानकारी जो है वो इस सैटेलाइट मिशन के थ्रू मिलेगी। इवन इंडिया ने जो है वो अपना जो कंट्रीब्यूशन दिया है वो सस्टेन्ड आर्टिक ऑब्जर्वेशनल नेटवर्क के लिए भी दिया है, जिस पर काम जारी है, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी आइडिया होना चाहिए। अब देखो भैया, कोविड जिनको हुआ है उसके बाद उनमें समस्या आ रही है Black fungus की। तो ये क्या है भाई Black fungus, इसको समझते हैं। तो ये एक काफी रेयर डिजीज है और नई डिजीज है, हालांकि कोविड से पहले भी ये हुआ करती थी Black fungus, बट कोविड जिन पेशेंट को हुआ है तो उन पेशेंट्स में, यानी कि जो ठीक हो गए कोविड से, तो उनमें Black fungus का खतरा आज की डेट में बहुत ज्यादा नजर आ रहा है, राइट। और काफी तेजी से ये इन्फेक्शन जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, राइट। ये बीमारी जो है वो डिटेक्ट हुई थी कोविड पेशेंट्स में, फ्रीक्वेंटली डिटेक्ट हुई जिनको कोविड हुआ था, उसके बाद फिर इन्हें ये बीमारी हो गई Black fungus की। इस डिजीज के बारे में बात करें तो काफी रेयर डिजीज है ये, और सीरियस फंगल इन्फेक्शन हमें देखने को मिलता है। आपने कुछ फोटोज देखी हुई आंखों की, आंख सूज जाती है लोगों की। इसे म्यूकोर माइकोसिस जो है वो कहा जाता है, म्यूकोर माइकोसिस याद रखिएगा नाम। ये डिसीज जो है वो स्किन, स्किन को जो है वो खराब करती है, स्किन में देखने को मिल जाती है, रैशेस कभी आ जाते हैं, इवन लंग्स को इफेक्ट कर देती है और ब्रेन को भी तक इफेक्ट कर देती है। और ये बेसिकली कुछ हम लोग को देखने को मिलता है कि Black fungus बीमारी जो है, जो हम लोग को एनवायरमेंट में मौजूद जो म्यूकोर माइसिट्स जो देखने को मिलता है, म्यूकोर माइसिट्स, इसके रूप में जाने वाली जो है ये मोल्ड्स, जो फुफंद जिसको हम लोग बोलते हैं, राइट, जिसे फंगस हम लोग बोलते हैं, उसके कारण होती है ये, ठीक है। तो एनवायरमेंट में ये म्यूकोर माइसिटिस नाम की फुफंद मौजूद होती है, फंगस मौजूद होती है, जिसके कांटेक्ट में पेशेंट आते हैं और उनको फिर ये बीमारी होती है। और Black fungus अभी बीमारी अभी अभी नहीं आई है, Black fungus पहले से थी, बट कोविड के कारण ये बढ़ने लगी है, ठीक है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। इसमें हम लोग को वल्नरेबिलिटी क्या देखने को मिलती है, तो मेनली अफेक्ट कर रही है उनको जिन, जिनकी दवाइयां चल रही है, राइट, और एनवायरमेंटल जो पैथोजन होते हैं, यानी कि इस एनवायरमेंट में जो पैथोजन जितने भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उसकी एबिलिटी जिन लोगों में रिड्यूस हो रही है, यानी कि जिसपे मतलब कुल मिला के आसान भाषा में जिनका इम्यून सिस्टम काफी ज्यादा सप्रेस हो गया है, खराब हो गया है, तो वो अफेक्ट हो रहे हैं इस पर्टिकुलर बीमारी के कारण। इसमें साइनसेस या फिर लंग्स एक इंडिविजुअल के अफेक्ट होते हैं, राइट, जिस समय वो इनहेल कर लेते हैं हवा में इस फंगल को, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को दी, जैसे ही इनका जो साइनसेस है या लंग्स जैसे ही अफेक्ट होते हैं तो फिर ये इनहेल कर लेते हैं फंगल को और फिर अंदर जो है वो बॉडी के अंदर फंगस इन्फेक्शन हो जाता है। वार्निंग साइन में हम लोग को देखने को मिलता है पेन होता है, आंखों के आसपास जो है वो लाल हम लोग को देखने को मिलने लगता है, लाल लाल होने लगती है, नाक थोड़ी लाल लाल होने लगती है, फीवर आने लगता है, हेडेक हो सकता है, खांसी हो सकती है, सांस लेने में परेशानी, ब्लड वॉमिट भी हो सकती है और इवन मेंटल स्टेटस में परेशानी होने लग सकती है। मतलब कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो चीज़ों को भूल रहा है बार बार, राइट, एक, एक जगह कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा, वो मतलब इस प्रकार की चीज़ें होने लगती हैं। ट्रीटमेंट की बात करें गाइस तो एंटी फंगल ट्रीटमेंट इसका हम लोग को देखने को मिलता है, राइट, और केसेस में जो है वो सर्जरी की भी रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। डायबिटीज को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। स्टीरॉइड का यूज जो है उसको रिड्यूस करना रहता है, जैसे कि काफ़ी सारे पेशेंट स्टीरॉइड का उपयोग करते हैं, राइट, पेन वगैरह को मैनेज करने के लिए। इवन उनको जो कुछ दवाइयाँ जो होती हैं, मतलब एन एस ए I D की, यानी कि इम्यूनो मॉड्यूलेटिंग की जो दवाइयाँ हम लोग को देखने को मिलती है, उसको भी डिसकंटिन्यू करना पड़ सकता है। इसको प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है? मास्क लगाएं, जिस भी पर्टिकुलर डस्टी जगह पे जाएं, कंस्ट्रक्शन साइट में जाएं, वहां पर मास्क लगाना जरूरी है। शूज पहने, राइट, लॉन्ग ट्राउजर पहने, लॉन्ग स्लीव शर्ट्स पहने, राइट, ग्लव्स पहने गार्डनिंग करते समय, पर्सनल हाइजीन मेंटेन करें, राइट, स्क्रब बाथ जो है के थ्रू, यानी कि नहाए वगैरह, ना, अच्छी तरह से नहाना है, राइट, तो ये वाली चीज़ घिस घिस के नहाना है, तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई गई। अब बात करेंगे यूनिक डिसेबिलिटी आईडी के बारे में, आइडेंटिफिकेशन के बारे में, यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिफिकेशन के बारे में, ठीक है। यूनिक डिसेबिलिटी आईडी जो है, तो ministry of social justice and empowerment ने इशू करी है एक नोटिफिकेशन जिसमें मैंडेटरी कर दिया है सभी स्टेट्स और यूटी के लिए कि जब भी भी उन्हें मतलब डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट देना होगा तो वो ऑनलाइन मोड के थ्रू ही सिर्फ दिया जाएगा और सिर्फ और सिर्फ यूडीआईडी पोर्टल का उपयोग करते हुए। तो ये वाली चीज इन्होंने बताई और 1 जून से ये चीज मैंडेटरी करने की बात करी है। तो यूडीआईडी पोर्टल है क्या, इस चीज को हम लोग समझते हैं। तो ये प्रोजेक्ट जो है वो इंप्लीमेंट किया गया है। ये बताया गया कि नेशनल डेटाबेस क्रिएट किया जा रहा है पीडब्ल्यूडीज के लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटीज के लिए, यानी कि जो दिव्यांगजन जो लोग हैं तो उनका एक नेशनल डेटा क्रिएट करने को लेकर ये पोर्टल हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसमें जिन लोगों के पास इस प्रकार के जो कार्ड जो प्रोवाइड किए जाते हैं, राइट, जिसमें उनको थोड़ा सा बेनिफिट वगैरह मिल जाता है डिसेबिलिटी कार्ड के थ्रू, राइट, तो वो ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू ही प्रोवाइड किए जाएंगे। ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। ये प्रोजेक्ट जो है वो ना ही सिर्फ इंकरेज करेगा ट्रांसपेरेंसी को, एफिशिएंसी को, बल्कि गवर्नमेंट के बेनिफिट्स आसानी से लोगों तक मिल सके, स्पेशली पर्सन विद डिसेबिलिटीज को मिल सके और यूनिफॉर्मिटी इंश्योर रहे। तो ये सब चीजें में ये प्रोजेक्ट फायदेमंद हम लोग को देखने को मिल रहा है। ये प्रोजेक्ट जो है वो मदद करेगा कि ट्रैक करने में फिजिकल और फाइनेंशियल प्रोग्रेस को बेनिफिशियरीज की, राइट, सभी लेवल पर इंप्लीमेंटेशन के, विलेज लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर, नेशनल लेवल पर, कि किस प्रकार से पीडब्ल्यूडी पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहे हैं, क्या प्रोग्रेस उनकी है, राइट, तो उसको ट्रैक करने में भी मदद करेगा। अब आपको थोड़ा सा बता दूं मैं इस कानून के बारे में भी, right of person with disability act 2016 के बारे में भी। तो ये कानून जो था इसने रिप्लेस किया था 1995 के कानून को, person with disabilities equal opportunities protection of rights and full participation act को, तो इसको रिप्लेस किया था। और बताया गया था कि जितनी भी डिसेबिलिटी है उनको डिफाइन किया जाएगा इवॉल्विंग और डायनेमिक कंसेप्ट के आधार पर। इसमें कहा था कि जितनी भी डिसेबिलिटीज थी उसको 7 से बढ़ाकर 21 कर दिया गया था कि 21 डिसेबिलिटी जो है वो इसमें शामिल की गई, यानी कि जो भी लोग इन 21 डिसेबिलिटी से पीड़ित हैं उनको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें रिजर्वेशन भी बढ़ा दिया गया, राइट, तो जो भी लोग सफर कर रहे हैं डिसेबिलिटी से 3% से रिजर्वेशन 4% कर दिया गया गवर्नमेंट जॉब्स में, और 3% से 5% कर दिया हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई। इस कानून जो था ये United Nation convention on rights of person with disability इसी की लाइन पर जो है वो तैयार किया गया था, जिसकी इंडिया सिग्नेटरी है, राइट। तो यानी कि इस यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन की, इस यूनाइटेड नेशन एग्रीमेंट की इंडिया सिग्नेटरी है, और इस कन्वेंशन के अकॉर्डिंग ये कानून बनाना और पीडब्ल्यूडी पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है उनको वेरियस बेनिफिट प्रोवाइड कराना इंडिया के लिए मैंडेटरी था। तो इसलिए इंडिया ने ये कानून बनाकर वो चीज करी, यानी कि इंटरनेशनल कन्वेंशन का भी पालन किया। और दूसरे प्रोग्राम्स और इनिशिएटिव हम लोग को डिसेबल्ड पर्सन के लिए जो देखने को मिलते हैं वो क्या है, तो एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन, जिसके थ्रू पीडब्ल्यूडीज के लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट बनाना, यानी कि जहां पर भी पब्लिक प्लेस जहां पर भी है तो वहां पर पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है, दिव्यांगजन जो पर्सन है, तो उनको बेनिफिट्स प्रोवाइड कराने, यानी कि उनके लिए पूरी व्यवस्था होनी चाहिए। दीनदयाल डिसेबल्ड रिहैबिलिटेशन स्कीम एक हम लोग को देखने को मिलती है, जिसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है एनजीओ को, जिसके थ्रू एनजीओ जो है वो वेरियस सर्विस प्रोवाइड करा सके पीडब्ल्यूडीज के लिए, राइट। इसके अलावा एक और हम लोग को चीज देखने को मिलती है, assistance to disability person for purchase fitting of aid and अप्लायंसेस, यानी कि आपको पता होगा दिव्यांगजन जो पर्सन होते हैं उनको, जैसे कि जो लोग चल नहीं पा रहे तो उनको व्हील चेयर प्रोवाइड करा दी, राइट, और, और भी काफी सारी चीजें होती हैं, राइट, जैसे कि जिन लोग को सुनाई नहीं दे रहा तो उनको ये प्रोवाइड करा दिया, क्या बोलते हैं, हियरिंग मशीन। तो इस प्रकार इसका मेन एम ये है कि जितने भी डिसेबल्ड पर्सन है तो उनको जो, जो भी इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है, फिटिंग की, अप्लायंसेस की आवश्यकता होती है, वो उनको प्रोवाइड कराएं, right. Suitable, durable, scientific, manufactured, modern, standard, इस प्रकार की सहायता जो है वो अप्लायंसेस की उन तक पहुंचाई जाए। और national fellowship for student with disability, इसका मेन एम यह है कि अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराना स्टूडेंट्स को, जो डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं, कि वो हायर एजुकेशन परस्यू कर सकें, हायर एजुकेशन में दाखिला ले सकें, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। हम लोग डिस्कस करेंगे Shuvuuia deserti के बारे में। Shuvuuia deserti, देखो ये इस प्रकार की प्रजाति है। तो देखो ये छोटी सी पक्षी डायनासोर, डायनासोर जैसा दिखने वाली, राइट, नॉक्टर्नल, नॉक्टर्नल मतलब निशाचर, मतलब रात में जो है वो शिकार करने वाला, जो, और ये रात में घूमने वाले जो जानवर होते हैं, जैसे कि चिमगादड़ हो गया, राइट, ये उल्लू हो गया, तो ये रात में घूमते हैं, है ना। तो ये उस प्रकार की स्पीसीज थी बर्ड की, जो कि सत्तर मिलियन साल पहले रहा करती थी। और तीतर पक्षी के आकार की है ये, दो पैरों वाला क्रेटेशियस काल में पाया जाने वाला डायनासोर था, दो पैरों वाला क्रेटेशियस काल में पाया जाने वाला डायनासोर, और इसका वजन एक छोटी घरेलू बिल्ली के बराबर होता था, बहुत ही मतलब कम वेट का ये हुआ करता था। और जीवित रहने के लिए रात में शिकार करता था, नाइट विजन इसका बहुत अच्छा था, राइट, हियरिंग इसकी काफी अच्छी थी, सुनाई इसको काफी अच्छा देता था, शिकार करने के लिए इसका ये उपयोग करता था अपने नाइट विजन का और वो करने का, शिकार करने के लिए, सुनने का। और जैसे डायनासोर में हम लोग को देखने को मिलता है कि बहुत ही मजबूत जबड़े होते हैं, राइट, स्ट्रॉन्ग जॉज होते हैं, नुकीले दांत होते हैं, शार्प टीथ होती है, जो कि ज्यादातर हम लोग को कार्निवोरस में, मांसाहारी डायनासोर में देखने को मिलते थे, वो इसमें नहीं थे, राइट, इसमें वो लैक करते थे। ये एक पक्षी की तरह ही हम लोग को देखने को मिलती थी कि इसकी विशेष रूप से पक्षी की तरह हल्की खोपड़ी थी, राइट, लाइटेड बिल्ड स्कल इसका हम लोग को देखने को मिलता था, और चावल के दाने जैसे छोटे छोटे इसके दांत थे, राइट, इस पक्षी के। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। Shuvuuia deserti अगर क्वेश्चन आ जाए ये क्या है, तो आपको ध्यान में रखना ये पक्षी है जो कि सत्तर मिलियन साल पहले हुआ करती थी इस धरती पर। अब बताया जा रहा है कि चाइन, चाइना के रॉकेट का मलबा Indian Ocean पर मालदीव्स के पास गिरा है अभी रिसेंटली, तो इस पर हम लोग को न्यूज देखने को मिल रही है। चीनी रॉकेट लॉन्ग मार्च रॉकेट जो है चाइना का, इसका लास्ट फेज अंतिम चरण का मलबा जो है वो मालदीव्स के पश्चिम में, मालदीव्स के वेस्ट में Indian Ocean में गिरा है। पिछले महीने इस रॉकेट से चीन द्वारा अपने निर्माणाधीन अंतरिक्ष स्टेशन के प्रमुख घटक अंतरिक्ष में भेजे गए थे। तो देखो अंडर कंस्ट्रक्शन स्पेस स्टेशन है, आपको पता होगा कि मैंने आपको पढ़ाया भी है कि चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन जो है वो तैयार कर रहा है। तो उस स्पेस स्टेशन को तैयार करने के लिए पिछले महीने इसने कुछ कंपोनेंट जो है वो स्पेस में भेजे थे इस रॉकेट के जरिए, तो और अब ये रॉकेट का मलबा जो है वो नीचे गिरा है। Long March five B Y two rocket जो है, जो कि तिनाही और हेवनली हार्मनी मॉड्यूल जो है वो कैरी करके ले जा रहा था, जो कि पहले तीन कंपोनेंट्स हैं चाइना के स्पेस स्टेशन को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, राइट। और अगले साल तक बताया जा रहा है, अगले साल के एंड तक चाइना का ये स्पेस स्टेशन बन जाएगा, तैयार हो। जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वैसे ही चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन बना रहा है। तिनाही के बारे में मेरे ख्याल से मैंने आपको पिछले महीने ही पढ़ाया हुआ है, या फिर मेरे ख्याल से अभी दस दिन पहले ही मुश्किल से पढ़ा होगा अपन ने तियानहे के बारे में, ठीक है। तो ये क्या करेगा गाइस, तो ये बेसिकली स्पेस स्टेशन को मैनेज करेगा, कंट्रोल करेगा, और इसे तियानगोंग जो है वो कहा जा रहा है, या फिर हेवनली पैलेस इसको नाम जो है वो दिया गया है, हेवनली पैलेस, राइट, एक बहुत बड़ा पैलेस स्पेस स्टेशन पर। और तियानगोंग अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बाद दूसरा स्पेस स्टेशन होने वाला है। इसे 10 साल के जीवन काल हेतु डिजाइन किया गया है, 10 इयर्स का इसका लाइफ स्पैन होगा। हालांकि 15 साल या वर्ष 2037 तक काम करने में ये सक्षम है। और इससे जुड़े जो चिंताएं हैं, जो मुद्दे हम लोग को देखने को मिल रहे हैं वो ये हैं कि इस रॉकेट की री एंट्री जो है, यानी कि इस रॉकेट जो है जो री एंटर किया है दोबारा से हमारे एनवायरनमेंट में, यानी कि वापस आया है ये, तो इसको एस्ट्रोफिजिसिस्ट ने डिस्क्राइब किया है कि चौथा सबसे बड़ा अनकंट्रोल्ड री एंट्री है अभी तक हिस्ट्री में, यानी कि जो ये गिरा है वो सबसे बड़ी अनकंट्रोल्ड री एंट्री बताई जा रही है, जिसने चिंता को उठा दिया है, कंसर्न को रेज कर दिया है अभी कुछ रिसेंट दिनों में कि इसका डैमेज जो होगा धरती पर गिरने पर बहुत ही बुरा होगा। तो ये वाली बात यहां पर बताई जा रही है, राइट। इसको क्रिटिसाइज भी किया गया है National Aeronautics and Space Administration NASA के द्वारा यूनाइटेड स्टेट्स में कि ये जो गिरा है ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो होगा वो चाइना होगा। तो ये वाली चीज इन्होंने बताई है। और गिरने का कारण भी ये बताया कि ये सब स्टैंडर्ड इसमें इक्विपमेंट्स जो है वो लगाए गए थे, यानी कि ठीक इक्विपमेंट्स इसमें नहीं लगाए गए थे। और कुछ रिसर्चर्स ने ये भी कहा है कि इस डेब्रिस से ह्यूमन को भी नुकसान पहुंचेगा, क्योंकि एटमॉस्फेयर पे आकर जब ये जला बर्न हुआ तो इससे रिलीज हुई जो कुछ गैसेज हैं जो कि ह्यूमन को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो ये वाली चीज भी यहाँ पर बताई गई है। तो आज की डेट में क्या करने की आवश्यकता है गाइस, तो स्पेस फेयरिंग नेशन, मतलब कि जो भी कंट्रीज होती हैं जो कि स्पेस पर अपने रॉकेट्स वगैरह को, अपने स्पेसक्राफ्ट को जो है वो भेजती रहती हैं, तो इन्होंने इन कंट्रीज को जो है वो रिस्क को मिनिमाइज करना होगा कि जब भी भी री एंट्री करें इनके स्पेस के ऑब्जेक्ट, यानी कि दोबारा से इनके स्पेस के ऑब्जेक्ट जब धरती के एटमॉस्फेयर पर आए तो इस प्रकार की की, की हानि जो है वो नहीं होनी चाहिए, राइट। और मैक्सिमम ट्रांसपेरेंसी रखना चाहिए इनके ऑपरेशंस की, कि जो भी ऑपरेशंस कर रहे हैं हर एक डिटेल जो है वो उसकी रखनी चाहिए, यानी कि उसका डेटा जो है वो वेरियस इंटरनेशनल एजेंसी है उसको शेयर करना चाहिए, जिससे कि पता तो लगे कि ये किस प्रकार के ऑपरेशन में इन्वॉल्व है, कहीं उस ऑपरेशन से स्पेस के एनवायरनमेंट को तो नुकसान नहीं पहुंच रहा है, धरती के जो एटमॉस्फेयर उसको तो नुकसान नहीं पहुंच रहा है, तो इस चीज का आकलन कर सके साइंटिस्ट रिसर्चर। अब गाइस डिस्कस करेंगे Regulations Review Authority 2.0 के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये।
तो बताया जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली एक एडवाइजरी ग्रुप बनाया है सेकेंड Regulations Review Authority को असिस्ट करने के लिए, उसकी हेल्प करने के लिए। आपको बता दें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रेगुलेशन Review Authority 2.0 को सेटअप किया था इनिशियली एक साल के पीरियड के लिए। इसे फर्स्ट may 2021 को सेटअप किया गया है। तो जितने भी रेगुलेशंस जो होते हैं उनको मॉनिटर करेगी, चेक करेगी, रिव्यू करेगी जितने भी रेगुलेशंस आते हैं, और जितने भी कंप्लायंस का बर्डन होता है रेगुलेटेड कंपनीज के ऊपर, उस बर्डन को रिव्यू, अ, रिड्यूस किया जाएगा। मतलब कि कंप्लायंस का बर्डन का मतलब होता है, जैसे कि आपको पता होगा कि समय-समय पर कंपनीज वगैरह जो होती हैं, एंटिटीज वगैरह जो होती हैं, उनको रिटर्न्स फाइल करने होते हैं, राइट। वेरियस चीज़ों के, अ, उनको, अ, रिप्लाई जो है वो करना पड़ता है, जो भी नोटिफिकेशंस वगैरह जो जारी होता है कंपनी को लेकर, तो उनको वेरियस डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो प्रोवाइड कराने होते हैं। तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ को, यानी कि कॉर्पोरेट के एडमिनिस्ट्रेशन को रिड्यूस करने के लिए, राइट, कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो बर्डन जो रहता है उसको रिड्यूस करने के लिए भी ये काम करेगी, right, regulation review authority 2.0। अब आगे की थोड़ी सी बात करें हम लोग इसके बैकग्राउंड की, जैसे कि 1999 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेटअप किया था रेगुलेशन Review Authority को। जितने भी रेगुलेशंस होते हैं, सर्कुलर्स होते हैं, रिपोर्टिंग सिस्टम्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो कि पब्लिक बैंक्स और फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के फीडबैक पर आधारित होते हैं, राइट, तो उनको रिव्यू करने की ये अथॉरिटी थी, ठीक है, Regulations Review Authority 2.0 की बात करें गाइस, तो ये मेनली फोकस कर रही है कंप्लायंस को रिड्यूस करने के ऊपर, कंप्लायंस बर्डन को रिड्यूस करने के ऊपर बेसिकली, राइट। कैसे रिड्यूस करेगी? प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई करेगी। वही चीज मैंने आपको बताई ना कि कई बार कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को और वेरियस मिनिस्ट्री को, कंपनीज को देना पड़ता है, तो उसको रिड्यूस किया जाएगा। और चीजें जो है यानी कि रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट को रिड्यूस किया जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया, जैसे कई बार क्या होता है कि मल्टीपल डुप्लीकेशंस आती है, तो उसके कारण कंपनी जो होती है उसके ऊपर बर्डन जो है वो क्रिएट हो जाता है इन सब डॉक्यूमेंट को फॉरवर्ड करने का, तो उसको आसान बनाया जाएगा। और अगर पॉसिबल जितना भी हो सके कुछ रिपोर्टिंग की रिक्वायरमेंट्स को भी रिड्यूस कर दिया जाएगा, जिनकी अननेसेसरली जिनको देना पड़ता है उसकी ज्यादा आवश्यकता नहीं होती है, राइट। <clears throat> ये फीडबैक भी लेगी कंपनीज वगैरह से कि बताओ यार कि मतलब, अ, क्या-क्या चीज़ें आपको प्रॉब्लम, आप क्या-क्या फेस कर रहे हो, किस प्रकार से काम करना चाहिए। फिर वो चीज़ रिव्यू करने के बाद जो है फिर देखेगी कि नेसेसरी कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं कौन से नहीं है, तो उसके आधार पर ये बाइफरकेट करेगी चीज़ों को, राइट। मतलब कि, अ, स-, वो करेगी, अ, अ, मतलब कि कैटेगराइज कर देगी, राइट। तो ये वाली चीज़ इसकी हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अलावा ये कंपनीज को रेगुलेट करेगी, इसमें कमर्शियल बैंक्स होंगे, किस प्रकार की कंपनीज होगी, जैसे कि कमर्शियल बैंक हो गया, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हो गया, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो गई, तो ये इन सब चीज़ों को जो है ये रेगुलेट करने का काम करेगी। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करेंगे, इस थोड़ी सी इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में देखें तो ये 1935 में स्टैब्लिश हुई थी, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Reserve bank of India act 1934 के तहत इसको स्टैब्लिश किया गया था। और ओरिजिनली प्राइवेट ओन थी ये, मतलब कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो थी वो ओरिजिनल तौर पर एक प्राइवेट कंपनी थी, फिर 1949 में इसको नेशनलाइज कर दिया गया था। ये वाला भी पॉइंट एक अच्छे से ध्यान में रखिएगा, राइट। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पूरी तरह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हम लोग को देखने को मिलती है।
तो आरबीआई के मेन फंक्शंस हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं? तो मॉनेटरी अथॉरिटी हम लोग को देखने को मिलती है, बनाती है, इंप्लीमेंट करती है, मॉनिटर करती है मॉनेटरी पॉलिसीज को। इसके रिसेंट इनिशिएटिव में हम लोग को गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम देखने को मिला था, जिसके बारे में कल के ही लेक्चर में मैंने आप लोग को पढ़ाया था, याद आ रहा है? इसके अलावा फाइनेंशियल सिस्टम की ये रेगुलेटर है, रेगुलेट करती है पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को, सुपरवाइज करती है, मॉनिटर करती है, देखती है कि कहीं कोई घोटाला तो नहीं हो रहा, किसी प्रकार की बैंकिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं जा रही, राइट। तो इवन ये कुछ गाइडलाइंस वगैरह, पैरामीटर्स वगैरह, बैंक किस प्रकार से ऑपरेट करेगी, बैंकिंग ऑपरेशन किस प्रकार से होगा हमारी कंट्री के बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम जो काम करते हैं, राइट, जिसके तहत, तो उसके अकॉर्डिंग बैंक को कैसे ऑपरेट करना है उसकी जानकारी देती है, उसकी गाइडलाइन वगैरह जारी करती है। ये फॉरेन एक्सचेंज की मैनेजर है, ये मैनेज करती है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के तहत फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करती है। करेंसी को इशू करती है, नोट छापने वाला काम आरबीआई का हम लोग को देखने को मिलता है, इशू करती है, एक्सचेंज करती है, इवन डिस्ट्रॉय भी करती है करेंसी को और कॉइन्स को जो कि सर्कुलेशन के लिए फिट नहीं होते हैं, राइट। इसके अलावा इसका डेवलपमेंटल रोल भी हम लोग को देखने को मिलता है। काफी सारे इसके ऐसे फंक्शंस हैं जो कि नेशनल ऑब्जेक्टिव को सपोर्ट करने के लिए हम लोग को देखने को मिलता है। जैसे कि बैंक को भी जो गाइडलाइन ये जारी करती है, तो बैंक को बोलती है कि आपको लोन्स जो है प्रायोरिटी सेक्टर में देना होगा। प्रायोरिटी सेक्टर का कंट्री के लिए क्या है, जैसे कि किसानों का उद्धार हो, गरीबी खत्म हो, एजुकेशन जो है वो अच्छी हो, तो ये क्वालिटेटिव टूल इसका हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। बैंकिंग सिस्टम के अंदर जो आरबीआई बोलती है बैंक को समय समय पर इसको चेंज भी करती है। इसके अलावा रेगुलेट करती है, सुपरवाइज करती है पेमेंट्स और सेटलमेंट सिस्टम को, इंट्रोड्यूस करती है, अपग्रेड करती है सेफ और efficient mode of payment system को। जैसे कि आज की डेट में हम लोग डिजिटलाइजेशन देख रहे हैं, इंटरनेट बैंकिंग हम लोग को देखने को मिल रहा है, यूपीआई हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो बिना आरबीआई के अप्रूवल के ये सब नहीं हो पाता है, राइट। तो आरबीआई अप्रूव करती है, राइट। तो ये सब चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है जिससे कि लोगों को फायदा मिलता है। इसके रिसेंट रिसेंट इनिशिएटिव के तौर पर हम लोग जैसे कि अगर बात करें डिजिटल पेमेंट इंडेक्स की, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की, तो ये इसके रिसेंट इनिशिएटिव है। एनपीसीआई जिसके बारे में कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था, तो एनपीसीआई एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिटेल पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम जो हमारी कंट्री के अंदर है उसको ऑपरेट करता है। ये एस्टैब्लिश किया गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, इंडिया बैंक एसोसिएशन के द्वारा। एनपीसीआई का काम क्या होता है, तो एक बेहतर पेमेंट और सेटलमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हमारी इंडिया के अंदर हो, और ये payments and settlement system act 2007 के प्रोविजन के अंडर काम करता है। और इसके रिलेटेड फंक्शंस हमको आरबीआई की क्या देखने को मिलते हैं, तो ये सरकार का बैंक है आरबीआई, ये बेसिकली मर्चेंट बैंकिंग फंक्शंस को परफॉर्म करता है केंद्र और राज्य के लिए, केंद्र और राज्य सरकारों के लिए वाणिज्य बैंक के रूप में कार्य करता है, राइट। मर्चेंट बैंक के तौर पर काम करता है, राइट। जैसे कि हम लोग पब्लिक जो है बैंक के पास जाकर, कमर्शियल बैंक के पास जाकर लोन लेती है, वैसे ही सरकार को अगर लोन चाहिए होता है तो वो आरबीआई से लोन लेती है डायरेक्ट, है ना। तो ये वाली चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है और उनके बैंकर के रूप में भी कार्य करता है। उसके अलावा बैंकों का बैंक है आरबीआई, आपको पता ही होगा, बैंकर्स बैंक, और ये मेंटेन करता है बैंकिंग अकाउंट्स को सभी शेड्यूल बैंक्स के। और वेज एंड मीन्स एडवांस के बारे में भी पहले मैंने आपको बताया हुआ है कि शॉर्ट टर्म लोन फैसिलिटी जो होती है ये, तो ये अलाउ करता है सेंटर और स्टेट को कि सेंटर और स्टेट आरबीआई से जो है वो फंड ले सकते हैं अगर उनको लगता है कि उनके जो खर्चे वगैरह जो है वो मिसमैच हो रहे हैं टेम्पररी बेसिस पर, तो शॉर्ट टर्म लोन जो है वो डायरेक्टली ले सकते हैं। तो वेज एंड एडवांस मीन्स के बारे में भी मैंने आपको पहले पढ़ाया हुआ है, काफी डिटेल में हम लोगों ने इस चीज को डिस्कस किया हुआ है। आरबीआई क्या क्या चीजें पब्लिश करती है, तो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे, ये चीज आप ध्यान में रखना, क्वार्टरली बेसिस पर पब्लिश करती है।
और इसके अलावा inflation expectation survey of household ये भी क्वार्टरली प्रस्तुत करती है, पब्लिश करती है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट ये छह महीने में प्रस्तुत करती है। मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट ये भी छह महीने में, और रिपोर्ट जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के ऊपर है ये भी छह महीने पर ये रिलीज करती है, ठीक है। तो ये था आपका आज का लास्ट टॉपिक, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नया आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूपीएससी की टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है, सीसेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, अगर आप सीसेट के, के सीसेट में कमजोर हैं तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपकी कवर करवाई जा रही है इस कोर्स के अंदर, और बाकी सोशियोलॉजी का ऑप्शनल का कोर्स है ये, और एनवायरमेंट स्टडीज का भी एक कोर्स मैंने शुरू कर दिया। एनवायरमेंट का कोर्स मैं खुद पर्सनली जो है वो कवर करा रहा हूँ। जिन भी स्टूडेंट को उससे रिलेटेड डिटेल चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगी। और बाकी current affairs का एक पेड पैकेज है गाइस, मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पीडीएफ का आपके रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ले सकते हैं, जिस ऑफर में अगर आप ट्वेल्व मंथ्स की फीस पे करते हैं, यानी कि जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेकर दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की पूरी फीस पे करते हैं, यानी कि पूरे साल के अगर आपको चाहिए current affairs के नोट्स, हैंडआउट्स, राइट, पीडीएफ, तो आपको उसके साथ फ्री एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाते हैं हर महीने के, और एमसीक्यू अगर आपको अलग से चाहिए तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है, ठीक है। और अगर आपको पेड पैकेज लेने में कोई समस्या आती है, उससे रिलेटेड कुछ पूछना है, तो मेरा पर्सनल नंबर है nine seven one three अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस two eight two eight three eight. इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू या एसएमएस के थ्रू आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.